हेलो फ्रेंड, नमस्कार। Success point kota चैनल पे आप सभी का स्वागत है। स्टूडेंट्स, मैं शोभा मैम और हमारे चैनल पे हमने ugcnet paper second Hindi की हिंदी साहित्य का इतिहास सेकंड यूनिट स्टार्ट कर रखी है। स्टूडेंट्स, ये सिर्फ ugcnet की ही यूनिट नहीं है, ये आपके प्रत्येक पीजीटी, टीजीटी में हिंदी में जितना भी सिलेबस आता है उसमें आपके लिटरेचर पोर्शन जरूर आता है, ठीक है। और assistantprofessor के लिए भी ये बहुत महत्वपूर्ण है। स्टूडेंट्स, जो ये मैंने आधार बनाया है, ये दृष्टि की बुक है, ठीक है, जो ugcnet की आती है उसी से, उसी में से ही मैं आपको ये कंटेंट पढ़ा रही हूँ। ugcnet में दृष्टि की बुक अपने आप में बहुत महत्वपूर्ण है। इसकी फर्स्ट क्लास हमने साहित्य की पढ़ाई, जिसमें हमने इतिहास में ये समझा कि कौन-कौन सी पद्धतियाँ आई, ठीक है। आखिर अंत में विधेयवादी पद्धति किस प्रकार से महत्वपूर्ण है, इसको मुख्य बताया गया कि एक ऐसी पद्धति जिसमें साम-, समसामयिकी की स्थिति को, उसकी तत्कालीन परिस्थितियों को ध्यान में रखकर जिन कवियों का उल्लेख किया गया, साहित्यकारों का उल्लेख किया गया, ठीक है, और उस पद्धति को किन्होंने, आचार्य रामचंद्र शुक्ल जी ने अपनाया, ठीक है। इससे पहले वर्णानुक्रम पद्धति आई, कालक्रमानुसार पद्धति आई, वैज्ञानिक पद्धति आई, ये हम फर्स्ट क्लास में समझ चुके हैं। स्टूडेंट, दृष्टि की किताब के अंदर, बुक, बुक के अंदर आचार्य रामचंद्र शुक्ल कृत हिंदी साहित्य के इतिहास को रखा गया है, जो आचार्य रामचंद्र शुक्ल जी की मूल पुस्तक है, ठीक है। आपने लिट-, ये बुक पढ़ रखी हुई होगी जिसमें हिंदी साहित्य का इतिहास आचार्य रामचंद्र शुक्ल की, नहीं तो काफ़ी कई यूट्यूब चैनल्स पे अच्छे तरीके से समझाई गई है और इसमें दृष्टि के अंदर इसका सार है और यही मुख्य फैक्ट्स हैं जो आपके एग्जाम में पूछे जाते हैं डायरेक्टली, ठीक है। तो ये मुख्य फैक्ट्स हमें समझना बहुत जरूरी है जो डायरेक्ट आचार्य रामचंद्र शुक्ल जी की बुक से लिए गए हैं। चलिए स्टार्ट करते हैं इसको। स्टूडेंट, आचार्य रामचंद्र शुक्ल कृत हिंदी साहित्य का इतिहास। अब इन्होंने कैसे अपने साहि-, साहित्य के अंदर, और ये इनका जो साहित्य है, जब अपन को ये समझ में आ जाए ना कि आचार्य रामचंद्र शुक्ल का मतलब हमारा हिंदी साहित्य का इतिहास पूर्ण रूप से समझ में आ गया। तो इन्होंने अपने वक्तव्य और काल विभाजन में क्या किया, इनके वक्तव्य मतलब इनके विचारों के अनुसार, और इन्होंने किस तरीके से काल विभाजन किया हिंदी साहित्य का। चलिए, आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने अपने पहले लिखे गए साहित्य इतिहास ग्रंथों को कवि व्रत संग्रह कहा। क्या कहा? कवि व्रत संग्रह। कहने का तात्पर्य ये था कवि व्रत संग्रह कि इसमें जो वहाँ की उस समय की परिस्थितियाँ, समसामयिक उस टाइम की स्थितियों को, जो वहाँ की प्रवृत्तियाँ थी, जो जाति स्थिति थी, जिस प्रकार की समाज की स्थिति थी, उसको ना लेकर के इन्होंने अपने साहित्य में क्या लिया है। पहले जो लिखे गए साहित्य के जो ग्रंथ थे उन्होंने सिर्फ कवि व्रत संग्रह, कवियों का परिचय, मतलब अपने आसपास, देखिए अपने आसपास सिर्फ कवियों के ग्रंथों की रचना, कवियों की रचना को ही बनकर रह गई। एक साहित्य क्या बनकर के रह गया, सिर्फ कवियों का परिचय मात्र ही बनकर रह गया। तो शुक्ल जी ने क्या कहा, आचार्य शुक्ल ने अपने से पहले लिखे गए साहित्य इतिहास ग्रंथों को कवि व्रत संग्रह का, ये वेरी इंपॉर्टेंट फैक्ट है स्टूडेंट, क्या कहा, कवि व्रत संग्रह। अब देखिए शिव सिंह सरोज को इन्होंने क्या कहा, कवि व्रत संग्रह, जो शिव सिंह सेंगर द्वारा रचित रचना है उसको, उनको इन्होंने कवि व्रत संग्रह कहा कि उसमें सिर्फ कवियों का जन्म, कवियों का परिचय यही बताया गया, विस्तार से नहीं समझाया गया कि उस टाइम पीरियड की को कैसी परिस्थितियां थी और उसके आधार पर किस प्रकार रचना आई। नेक्स्ट है modern vernacular literature of northern Hindustan, ठीक है, ये वाली पुस्तक देखिए, modern vernacular literature of northern Hindustan, ये ये क्या कहते हैं, इसको कहा गया बड़ा कवि व्रत संग्रह। ध्यान रखिएगा, शिव सिंह सेंगर को इन्होंने कहा कवि व्रत संग्रह और modern vernacular literature of northern Hindustan को इन्होंने कहा कव, बड़ा कवि व्रत संग्रह, ठीक है। फिर मिश्र बंधुओं के द्वारा जो आई पुस्तक मिश्र बंधु विनोद, इनको इन्होंने कहा बड़ा भारी या प्रकांड, प्रकांडीय कवि व्रत संग्रह। बड़ा भारी, बड़े स्तर पर इन्होंने काफी कवियों के जीवन परिचय, उनके परिचयात्मक परिचय, उनके जन्म स्थान, उनकी जीवन रेखा को इन्होंने बता दिया इसमें, ठीक है। क्या करा तो इसको शुक्ल जी ने क्या कहा, शिव सिंह सरोज जी को तो कवि व्रत संग्रह और modern vernacular literature of northern Hindustan जो ग्रंथ था उसको बड़ा कवि व्रत संग्रह और मिश्र बंधु विनोद बड़ा भारी या प्रकांड कवि व्रत संग्रह। इस प्रकार से इन्होंने काल विभाजन में मतलब बताया कि इस तरीके के विचार रखे इन्होंने कि जो इतिहास था वो केवल कवि व्रत संग्रह संग्रहण ही बनकर के रह गया, उस समय की परिस्थितियां, उस समय की प्रवृत्तियों का विचार नहीं हुआ। आगे देखिए, और नामकरण के दो आधारों पर, और इन्होंने नामकरण का क्या बताया, नामकरण दो आधारों पर किया। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट फैक्ट्स हैं ये दोनों, ठीक है। जब आप शुक्ल जी का मूल बुक पुस्तक पढ़ोगे, आगे आने वाली क्लासेस में हम मूल पुस्तक को भी लेकर आएँगे स्टूडेंट्स। अभी मुझे लगा कि ugcnet के लिए इस किताब को पढ़ना बहुत महत्वपूर्ण है क्योंकि यहाँ से डायरेक्ट फैक्ट्स आते हैं, ठीक है। तो चलिए, नामकरण दो आधारों पर किया गया। पहला, काल विभाग काल विभाग या विभाजन के भीतर प्राप्त होने वाले विशेष ढंग, रचनाओं की प्रचुरता। क्या कर दिया गया कि रचनाएँ बहुत ज़्यादा, प्रचुरता और उनके स्वरूप के अनुसार नामकरण को दो आधारों पर इन्होंने डिवाइड किया, ठीक है? दो भागों पर इन्होंने डिवाइड किया। पहला तो रचनाओं की प्रचुरता और उनके स्वरूप के अनुसार किस प्रकार रचनाएँ हुई, और सेकंड है ग्रंथों की प्रसिद्धि। इन्होंने प्रश्न आ सकता है कि नामकरण किस आधारों पर किया था? एक तो रचनाओं की प्रचुरता, ठीक है, और ग्रंथों की प्रसिद्धि के आधार पर, क्योंकि प्रसिद्धि भी किसी काल की लोक प्रवृत्ति की प्रतिध्वनि होती है। कोई ग्रंथ प्रसिद्ध हो रहा है, क्यों लिखा गया वो ग्रंथ, किस आरा, किस आधार से लिखा गया, ठीक है। ग्रंथों की प्रसिद्धि के आधार पर कोई प्रसिद्धि भी किसी काव्य, किसी काल की, किसी टाइम पीरियड की, जैसे वीर काल आदि का मतलब भक्ति काल, उस काल की लोक प्रवृत्ति की प्रतिध्वनि होती है। लोक प्रवृत्ति उस व्यक्ति, उस स्थिति को बताती है, उस स्थिति की आवाज होती है एक तरीके से वो ग्रंथ, क्योंकि उस परिस्थिति को देखकर ही तो वो ग्रंथ रचा गया, ठीक है। जैसे आदिकाल में कई वीर गाथात्मक रचनाएं आई, इसीलिए उसको शुक्ल जी ने वीर गाथा काल कहा। भक्ति काल में भक्ति की रचनाएं रखी गई, इसीलिए उसको भक्ति काल कहा गया। तो इन्होंने नामकरण को दो आधारों पर किया, एक तो फर्स्ट रचनाओं की प्रचुरता, ठीक है, पहला क्या था, रचनाओं की प्रचुरता के आधार पे, इंपॉर्टेंट फैक्ट है स्टूडेंट ये, रचनाओं की प्रचुरता के आधार पे, और नेक्स्ट क्या था, ग्रंथों की प्रसिद्धि के आधार पर, ठीक है। ये दो फैक्ट्स यहाँ पे इंपॉर्टेंट है। अब आगे देखिए, किसी काल विस्तार को लेकर यों ही पूर्व या उत्तर नाम देकर दो हिस्से कर डालना ऐतिहासिक विभाग नहीं कहला सकता। हम कहें उत्तर भक्त, पूर्व भक्ति काल, उत्तर भक्ति काल, तो इस आधार पर काल को विस्तारित कर देना ऐतिहासिक नहीं कहा जा सकता। किसी काल के कवियों की साहित्यिक विशेषताओं के संबंध में मैंने जो संक्षिप्त विचार प्रकट किए, मतलब मैंने, किन्होंने, शुक्ल जी ने जो संक्षिप्त विचार प्रकट किए वे दिग्दर्शन मात्र हैं, वो देखने के मात्र, दिग्दर्शन जो मैंने देखा, जो मैंने परखा, उसके मात्र हैं। फिर इन्होंने आगे कहा, इतिहास की पुस्तकों में, इतिहास की पुस्तक में किसी कवि की पूरी क्या अधूरी आलोचना भी नहीं की जा सकती। इंपॉर्टेंट फैक्ट है स्टूडेंट, आप किसी इतिहास, कोई हिंदी साहित्य का इतिहास लिख रहे हैं और उसमें किसी कवि की आलोचना भी कर रहे हैं, तो ये पूर्ण नहीं हो सकता। आलोचना के लिए हमें आलोचनात्मक ग्रंथ लिखना पड़ेगा किसी लेखक को, किसी साहित्यकार को। तो इतिहास की पुस्तक में किसी कवि की पूरी क्या अधूरी, मतलब थोड़ी सी भी नहीं, आलोचना नहीं हो सकती। ये इंपॉर्टेंट फैक्ट है। ये किसने कहा? शुक्ल जी ने। किन्होंने कहा? शुक्ल जी ने, ठीक है।
चलिए, उम्मीद करती हूँ स्टूडेंट्स आपको ये वीडियो पसंद आ रही होगी, आपको समझ में आ रहे होंगे कॉन्सेप्ट। कमेंट बॉक्स में कमेंट जरूर करिएगा आपको वीडियो कैसी लगी, ठीक है। और स्टूडेंट अगर आपको वीडियो अच्छी लगती है तो वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करिएगा। चलिए हम आगे बढ़ते हैं। देखिए नेक्स्ट, आधुनिक काल में गद्य का आविर्भाव सबसे प्रधान साहित्यिक घटना है। ये एक एक फैक्ट इंपॉर्टेंट है स्टूडेंट्स, क्योंकि शुक्ल जी की डायरेक्ट बुक से दृष्टि की बुक में लिखा गया है। शुक्ल जी की जो इंपॉर्टेंट फैक्ट्स है ना उस किताब में से, वो दृष्टि की बुक में रखे गए हैं, ठीक है। तो इन्होंने क्या कहा, आधुनिक काल में गद्य का आविर्भाव, गद्य अपने विकसित रूप में आया था, गद्य का आविर्भाव सबसे प्रधान साहित्यिक घटना है, सबसे उच्च साहित्यिक घटना है, ठीक है। इंपॉर्टेंट फैक्ट है, आप नोट डाउन करिए, बहुत बढ़िया। नहीं तो आप दृष्टि की बुक लेकर आइए मार्केट से, आप उस बुक को रखिए और फिर साथ में ये क्लास पढ़ते चलिए, बहुत अच्छा लगेगा। ऐसे ही हम आगे काव्य शास्त्र की क्लासेस और ये सब लाएंगे, हम दृष्टि की बुक को बहुत अच्छे तरीके से पढ़ेंगे, बहुत महत्वपूर्ण किताब है ये स्टूडेंट्स। चलिए आगे, वर्तमान काल सॉरी वर्तमान लेखकों और कवियों के संबंध में कुछ लिखना अपने सिर एक बला मोल लेना ही समझ पड़ता है। मतलब हम किसी, ऐसा नहीं है कि अभी के लेखकों, वर्तमान लेखकों और कवियों के संबंध में लिख ले, एक बला ही मोल लेना समझ पड़ता है, क्योंकि परिस्थितियां ये सब बहुत अपने मायने रखते हैं, प्रवृत्तियां ये सब स्थितियां, ठीक है। तो शुक्ल जी इनसे कुछ सीमित ही रहे। रीति काल के कवियों के परिचयात्मक विवरण मैंने प्राय मिश्र बंधु विनोद से लिए हैं, इंपॉर्टेंट फैक्ट है स्टूडेंट, देखिएगा। रीति काल, जो रीति काल के लिए हैं इन्होंने परिचयात्मक पूरी किताब, इन्होंने जो अपना हिंदी साहित्य का लिटरेचर, साहित्य इतिहास लिखा ना, हिंदी साहित्य का इतिहास, इसमें इन्होंने जो परिचय का विवरण किया है कवियों का, जो कवियों का परिचय का विवरण किया है ना, वो किससे लिया है? मिश्र बंधु विनोद से। लेकिन सिर्फ किसका? रीति काल का, पूरे साहित्य का नहीं। मतलब आदिकाल, भक्ति काल या आधुनिक काल, इनका नहीं लिया इन्होंने। छायावादी कवियों का, सिर्फ रीति काल के जो कवि थे, क्योंकि ढेर सारे थे, तो उन्होंने जो मिश्र बंधु विनोद से रीति काल के कवियों का परिचयात्मक विवरण लिया, ठीक है। नेक्स्ट आगे देखिए, मिश्र बंधु विनोद के अतिरिक्त इंपॉर्टेंट फैक्ट्स है स्टूडेंट्स, मिश्र बंधु विनोद के अतिरिक्त सामग्री सहयोग इन ग्रंथों के नाम शुक्ल जी ने दिए। कहने का मतलब है शुक्ल जी ने जब अपना हिंदी साहित्य का इतिहास लिखा था तो उसमें उन्होंने कौन-कौन से ग्रंथों, ग्रंथों से हेल्प ली, ठीक है, सहयोग लिया। तो उन्होंने रीतिकाल के जो कवि थे उनका परिचयात्मक विवरण कहाँ से लिया? मिश्र बंधु विनोद से। कहाँ से? मिश्र बंधु विनोद से। और इसके बाद उन्होंने किस किस की हेल्प ली? एक तो देखिए कवि कोविंद रतनमाला बाबू श्याम सुंदर दास की, जो इनकी ग्रंथ है कवि हिंद सॉरी कवि नहीं, हिंदी कोविद रतनमाला बाबू श्याम सुंदर दास की, कविता कौमुदी राम नरेश त्रिपाठी की, ब्रज माधुरी सार वियोगी हरि जी की। ठीक है, एक बार मैं फिर रिपीट कर रही हूँ, किसका? हिंदी कोविद रतनमाला बाबू श्याम सुंदर दास, कविता कौमुदी राम नरेश त्रिपाठी, ब्रज माधुरी सार वियोगी हरि जी। ठीक है, मेरा उद्देश्य ये तीन थे। एक तो उन्होंने रीतिकाल के तो किससे लिए थे? मिश्र बंधु विनोद से, फिर हिंदी कोविद रतनमाला, ठीक है, बाबू श्याम सुंदर दास, कविता कौमुदी राम नरेश त्रिपाठी और ब्रज माधुरी सार वियोगी हरि जी। ये तीनों से, इन तीनों को अपने नोट्स में नोट डाउन करिएगा स्टूडेंट्स। इन तीनों से इन्होंने और मिश्र बंधु के मिश्र बंधु विनोद से रीतिकाल की हेल्प ली अपने इतिहास को लिखने में। सामग्री कहीं से तो जुटाएँगे ना, ठीक है। अपन ने जैसे फर्स्ट पेपर में आपने पढ़ा होगा प्राइमरी डेटास और सेकेंडरी डेटास, तो इस तरीके से इन्होंने अपने डेटास इकट्ठे करे, ठीक है। तो इकट्ठे करके इन्होंने अपने लिटरेचर में रखे, साहित्य में रखे। फिर मेरा उद्देश्य, मेरा उद्देश्य अपने साहित्य के इतिहास को एक पक्का और व्यवस्थित ढांचा खड़ा करना था, न कि कवि कीर्तन करना। कितनी इंपॉर्टेंट पंक्ति है ये, शुक्ल जी ने लिखी है और इन्वर्टेड कॉमास में है तो इम्पोर्टेंट है। देखिए इन्होंने क्या कहा कि मेरा उद्देश्य, मेरा उद्देश्य क्या है, अपने साहित्य के इतिहास को एक पक्का और व्यवस्थित, अच्छा और व्यवस्थित बनाना है, न कि सिर्फ कवि कीर्तन करना। मतलब कवियों का बखान करना नहीं है कि इतने सारे कवियों को रखते जाना है, नहीं, एक व्यवस्थित, ताकि जब कोई लिटरेचर पढ़े तो उसको ढंग से उसको समझ में आए। बोल। फिर आगे देखिए, शुक्ल जी का काल विभाजन एवं नामकरण इस प्रकार है, ठीक है। उन्होंने चार भागों में काल विभाजन और नामकरण किया। आदिकाल किसमें किया उन्होंने? एक तो आदिकाल जिसको वीरगाथा काल संवत 1050 से 1375, फिर पूर्व मध्यकाल जिसे भक्ति काल 1375 से 1700, और फिर उत्तर मध्यकाल, उत्तर मध्यकाल रीति काल जिसको कहा गया 1700 से 1900, और आधुनिक काल जिसे गद्य काल 1900 से उन्नीस सौ चौरासी या अब तक, ठीक है।
उन्नीस सौ चौरासी तक, ठीक है। इन्होंने चार भाग में बांटा, वीर गाथात्मक काल, भक्ति काल, रीति काल, गद्य काल, जिसको आधुनिक काल। स्टूडेंट्स, मैं उम्मीद करती हूँ आपको ये क्लास अच्छी लगी होगी, ठीक है। वीडियो आपको अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक, शेयर, शेयर जरूर करिए, सब्सक्राइब भी जरूर करिए और कमेंट बॉक्स में कमेंट करिए कि आपको क्लास कैसी लगी। स्टूडेंट, कल जो हम पढ़ाएंगे वो साहित्य इतिहास लेखन की परंपरा पढ़ाएंगे, ठीक है। आप नोट्स बनाएं बहुत बेटर, नहीं तो आप हेडलाइन करके इस बुक को लेकर आइए, नहीं तो इसमें से नोट्स भी बनाइए, ठीक है। और ये पीडीएफ मैं आपको टेलीग्राम चैनल पर अपलोड कर लूँगी। धन्यवाद। Hello everyone, success point Kota channel में आप सभी का स्वागत है। स्टूडेंट्स, हमने हिंदी साहित्य के इतिहास को स्टार्ट कर रखा है और हम ugcnet की यूनिट सेकंड के अकॉर्डिंग तैयारी करवा रहे हैं। हमारी, हमारे चैनल पर प्लेलिस्ट में हिंदी साहित्य के इतिहास से रिलेटेड चार क्लासेस आ चुकी हैं, जिसे आप वहां पर विजिट करके देखिएगा। और स्टूडेंट्स, जो हमने उसमें चार क्लासेस में पढ़ा है, उसमें हिंदी साहित्य की पद्धतियाँ, हिंदी साहित्य लेखन, हम साहित्य इतिहास का लेखन पढ़ चुके हैं, जिसमें हमने उसमें पद्धतियां पढ़ी, ग्रंथ और ग्रंथकार पढ़ा, उनके समय को पढ़ा, ठीक है। जो हमने बुक का आधार बनाया है वो है हमारी दृष्टि the vision करके ugcnet की बुक आती है। स्टूडेंट्स, अगर आपके पास सरस्वती पांडे वस्तुनिष्ठ हिंदी साहित्य का इतिहास बुक है वो, और आचार्य रामचंद्र शुक्ल की बुक, इन सबका कंक्लूजन, इन सबका निष्कर्ष रूप में आपको दृष्टि के अंतर्गत मिल जाएगा। तो दृष्टि अपने आप में एक बेस्ट बुक है, ठीक है। ugcnet की तैयारी करने वाले स्टूडेंट्स के लिए इसमें यूनिट फिफ्थ से लेकर टेंथ तक का भी कंटेंट अच्छा दिया हुआ है। वैसे आप मूल टेक्स्ट पढ़िएगा, बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। आज के टाइम पे नेट की तैयारी करने वाले विद्यार्थी को मूल टेक्स्ट का अध्ययन करना बहुत ज़रूरी है, ठीक है। चलिए हम स्टार्ट करते हैं हिंदी साहित्य की फिफ्थ क्लास, हिंदी साहित्य का काल विभाजन और नामकरण। देखिए, सबसे पहले हिंदी साहित्य के काल विभाजन में हम जॉर्ज ग्रियर्सन जी को पढ़ेंगे, ठीक है। जॉर्ज ग्रियर्सन का काल विभाजन, ठीक है। इन्होंने सबसे पहले जो काल दिया, चारण काल दिया, ठीक है, जिसको 700 से 1300 ईस्वी में टाइम पीरियड इन्होंने बताया। फिर पंद्रहवीं शती का धार्मिक पुनर्जागरण, मलिक मोहम्मद जायसी का प्रेम काव्य, ब्रज का कृष्ण काव्य सन 1500 से 1600 ईस्वी, मुगल दरबार तुलसीदास रीति काव्य 1580 से सोलह सौ बानवे, तुलसीदास के अन्य परवर्ती सन 1600 से सत्तर सत्रह सौ ईस्वी, अठारहवीं शताब्दी सन 1700 से 1810, कंपनी के शासन में हिंदुस्तान 1800 से अठारह सौ सत्तावन, और फिर नेक्स्ट है विक्टोरिया के शासन में हिंदुस्तान अठारह सौ सत्तावन से 1887 तक, ठीक है। इन्होंने 11 भागों में हिंदी साहित्य का काल विभाजन किया। किन्होंने? जॉर्ज ग्रियर्सन ने। इसको ध्यान रखना स्टूडेंट्स, काल विभाजन को बहुत जरूरी है। इसके बाद देखिए नेक्स्ट देखिए, जॉर्ज ग्रियर्सन के बाद, जॉर्ज ग्रियर्सन के बाद मिश्र बंधुओं का काल विभाजन व नामकरण। अब इन्होंने कौन कौन सा काल विभाजन और नामकरण किया? तो इन्होंने प्रारंभिक काल, ठीक है, प्रारंभिक काल, मध्य का, माध्यमिक काल, अलंकृत काल, परिवर्तन काल और वर्तमान काल। इन्होंने पांच भागों में काल विभाजन किया और पांच नाम रखे: प्रारंभिक काल, माध्यमिक काल, अलंकार काल, परिवर्तन काल, वर्तमान काल। प्रारंभिक काल में इन्होंने दो भागों में बांटा, पूर्व प्रारंभिक काल, उत्तर प्रारंभिक काल, माध्यमिक काल, पूर्व माध्यमिक काल, प्रौढ़ माध्यमिक काल, अलंकार काल, पूर्व अलंकृत काल, उत्तर अलंकृत काल और परिवर्तन काल 1890 से 1925 विक्रमी अब तक और वर्तमान काल 1926 से संवत 1926 से अब तक। ठीक है, अब इन्होंने जो टाइम पीरियड बांटा प्रारंभिक काल का, पूर्व प्रारंभिक काल का टाइम पीरियड इन्होंने दिया 700 से 1343 और उत्तर प्रारंभिक काल का 1344 से 1444, माध्यमिक का पूर्व माध्यमिक काल का 1445 से 1560, प्रौढ़ माध्यमिक का 1561 से 1680 और अलंकृत काल को पूर्व अलंकृत काल, उत्तर अलंकृत काल, पूर्व अलंकृत काल में 1681 से 1790 और उत्तर अलंकृत काल 1791 से लेके 1889 तक। ठीक है, ये मिश्र बंधुओं का काल विभाजन था। आपको मुख्य रूप से ये ध्यान रखना चाहिए, प्रारंभिक काल, माध्यमिक काल, अलंकृत काल, परिवर्तन काल, वर्तमान काल, ये पांचों कालों के नाम ध्यान रखिए। ठीक है, फिर देखिए आचार्य रामचंद्र शुक्ल, इनका तो प्रत्येक हिंदी के विद्यार्थी को याद होगा ही सही। आचार्य रामचंद्र शुक्ल जी का काल विभाजन और नामकरण देखिए, वीर गाथात्मक काल क्या है इनका? वीर गाथात्मक काल। नेक्स्ट है आदि काल, भक्ति काल, सॉरी वीर गाथात्मक काल, भक्ति काल, रीति काल, गद्य काल। ठीक है, आचार्य रामचंद्र शुक्ल जी का क्या है, है स्टूडेंट, चार भागों में वीर गाथात्मक काल, भक्ति काल, रीति काल और गद्य काल। वीर गाथात्मक काल, भक्ति काल, रीति काल, गद्य काल। ठीक है, चार भागों में आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने बांटा, जिसको आदिकाल, पूर्व मध्यकाल, उत्तर मध्यकाल, आधुनिक काल। इनका टाइम पीरियड ध्यान रखिएगा। ठीक है, एक हजार पचास से तेरह सौ पिचहत्तर, तेरह सौ पिचहत्तर से सत्रह सौ, सत्रह सौ से सत्रह उन्नीस सौ और उन्नीस सौ से उन्नीस सौ चौरासी। तो वीर गाथात्मक का कितना है? 1050 से 1375। भक्ति काल का 1375 से 1700 और रीति काल का 1700 से 1900 और गद्य का 1900 से उन्नीस सौ चौरासी। ये इंपॉर्टेंट है स्टूडेंट, आचार्य रामचंद्र शुक्ल मिश्र बंधु, इनका ध्यान रखिएगा। फिर है देखिए डॉक्टर राम कुमार वर्मा का काल विभाजन व नामकरण। इन्होंने चार भागों में बांटा, प्रारंभिक काल, भक्ति काल, रीति काल, आधुनिक काल। प्रारंभिक काल के दो भाग करे इन्होंने, संधि काल और चारण काल। संधि काल 750 से 1000 विक्रमी संवत और चरण चारण काल 1000 से 1375। ठीक है, आप ये इतना टाइम पीरियड भले याद ना रखें, एक बार सरसरी निगाह से पढ़ लीजिए, लेकिन इनके ये नाम जरूर ध्यान रखिएगा स्टूडेंट, ये महत्वपूर्ण है और ये कई बार एग्जाम्स में पूछे जाते हैं और पूछे भी गए हैं। जब हम प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर लाएंगे तो आपको हम दिखाएंगे कि किस प्रकार ये पूर्व में पूछे गए हैं। प्रारंभिक काल को दो भागों में, संधि काल और चारण काल। संधि काल 750 से 1000 विक्रमी और चारण काल 1000 से 1375। फिर भक्ति काल 1375 से 1700, रीति काल 1700 से 1900, आधुनिक काल 1900 से अब तक। फिर देखिए, फिर हजारी प्रसाद द्विवेदी जी का काल विभाजन, ठीक है, व नामकरण। आदिकाल 1000 से 1375, भक्ति काल 1375 से 1700, रीति काल 1700 से 1900 और आधुनिक काल 1900 से अब तक। ठीक है, ये भी इम्पोर्टेंट है, इनका सन और नाम दोनों याद रखिएगा। फिर है नेक्स्ट डॉक्टर गणपति चंद्र गुप्त जी का काल विभाजन व नामकरण। आदिकाल, पूर्व मध्यकाल, उत्तर मध्यकाल, आधुनिक काल। इन्होंने ये दो नाम चेंज कर दिए, बाकी सेम ही रखा। ठीक है, इनका है ग्यारह सौ चौरासी से तेरह सौ पचास आदिकाल, पूर्व मध्यकाल 1350 से 1600, उत्तर मध्यकाल 1600 से अठारह सौ सत्तावन, आधुनिक काल अठारह सौ सत्तावन से अब तक। फिर डॉक्टर नगेंद्र द्वारा संपादित ग्रंथ हिंदी साहित्य का इतिहास, काल विभाजन और नामकरण। इन्होंने देखिए कैसे करा, आदिकाल, भक्तिकाल, रीतिकाल और आधुनिक काल। इन्होंने वही नाम दिए, फिर नीचे आधुनिक काल को इन्होंने डिवाइड काफी अच्छे तरीके से किया है, विभाजित। देखिए आदिकाल सातवीं सदी से सातवीं सदी के मध्य से चौदहवीं सदी के मध्य तक इन्होंने आदिकाल, किसने कहा? डॉक्टर नगेंद्र जी। भक्ति काल चौदहवीं से सत्रहवीं सदी के मध्य, रीति काल सत्रहवीं से उन्नीसवीं सदी के मध्य, फिर आधुनिक काल उन्नीसवीं सदी के मध्य से अब तक। अब इन्होंने आधुनिक काल को किस तरीके से बांटा, देखिए विभाजन किया। पुनर्जागरण काल जिसको भारतेंदु युग कहा गया, जागरण सुधार काल, द्विवेदी युग, छायावाद युग, छाया छायावादोत्तर काल। ठीक है, अब पुनर्जागरण काल को भारतेंदु युग, ये इसका टाइम है अठारह सौ सत्तावन से 1900, जागरण सुधार काल द्विवेदी युग 1900 से 1918, छायावाद युग 1918 से 1938। फिर इसके बाद देखिए छायावादोत्तर काल जिसको प्रगति प्रयोग काल 1938 से लेके उन्नीस सौ तिरपन तक 1953 तक और नवलेखन काल 1953 से अब तक। फिर इसके बाद रामस्वरूप चतुर्वेदी का काल विभाजन व नामकरण। चतुर्वेदी जी ने अपने इतिहास ग्रंथ में आचार्य रामचंद्र शुक्ल के काल विभाजन की स्वीकारोक्ति कुछ संशोधन के साथ इस प्रकार की। आदिकाल, वीरगाथा काल, पूर्व मध्यकाल, भक्ति काल, उत्तर मध्यकाल, रीतिकाल, आधुनिक काल, गद्य काल। इनका टाइम पीरियड देखिए, आदिकाल, वीरगाथा काल का 1000 से 1350, पूर्व मध्यकाल, भक्ति काल 1350 से 1650, उत्तर मध्यकाल, रीतिकाल 1650 से 1850 और 1850 से गद्यकाल अब तक। ठीक है, इसके बाद डॉक्टर बच्चन सिंह का काल विभाजन और नामकरण अपभ्रंश काल, भक्ति काल, रीति काल, आधुनिक काल। भक्ति काल का इन्होंने आदिकाल या वीर गाथात्मक काल नहीं किया, डॉक्टर बच्चन सिंह ने अपभ्रंश काल करा है। ठीक है, आदिकाल को इन्होंने जो पहला नाम दिया वो अपभ्रंश काल। भक्ति काल 1400 से 1650, रीति काल 1650 से अठारह सौ सत्तावन, आधुनिक काल अठारह सौ सत्तावन से अब तक। उम्मीद करती हूँ स्टूडेंट्स आपको ये क्लास समझ में आई होगी। इसमें ज़्यादा कुछ इस क्लास के अंतर्गत नहीं है। इसमें सबसे महत्वपूर्ण है आपको कालों के ना, जो काल विभाजन किया गया उनके नामों को ध्यान रखना और कितना टाइम पीरियड पे कब तक रखा गया वो ध्यान रखना। स्टूडेंट इसमें से सबसे ज़्यादा जो महत्वपूर्ण है आचार्य हजारी प्रसाद द्विवेदी जी, डॉक्टर नगेंद्र मिश्र बंधु मिश्र बंधु, आचार्य रामचंद्र शुक्ल जी, ठीक है, आचार्य रामचंद्र शुक्ल जी को ध्यान रखिएगा और डॉक्टर राम कुमार, डॉक्टर रामस्वरूप चतुर्वेदी और बच्चन सिंह को, ठीक है, धन्यवाद।
Hello friends, success point Kota channel में आप सभी का स्वागत है। स्टूडेंट्स, आज हम हिंदी साहित्य के इतिहास में आदिकाल को कवर करेंगे। हमारी प्लेलिस्ट में सक्सेस पॉइंट की जो चैनल पर प्लेलिस्ट बनी हुई है, उस प्लेलिस्ट में हमारी फाइव क्लासेस आई है। उसमें हमने हिंदी साहित्य लेखन, हिंदी साहित्य के ग्रंथ और ग्रंथकार, इन सब की क्लासेस डाल रखी हैं। उसमें आप जा कर के विजिट करके देखिएगा, आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल रहेंगी। और जो हम ये सारा कंटेंट ले रहे हैं, विषय वस्तु, ये हमारी दृष्टि की बुक से है। लेकिन स्टूडेंट्स, दृष्टि की बुक से जो आज हमने कंटेंट लिया है आदिकाल, ये सिर्फ ना दृष्टि की बुक से है, ये सरस्वती पांडे जी की बुक से भी महत्वपूर्ण पॉइंट्स हमने कवर करे हैं इसके अंतर्गत। और आचार्य रामचंद्र शुक्ल के की जो मूल पुस्तक है, मूल टेक्स्ट की बुक है, उसमें से भी हमने इसमें पॉइंट्स कवर करे हैं। तो मैं उम्मीद करती हूँ आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल रहेगा ये कंटेंट। ठीक है, चलिए स्टार्ट करते हैं। आदिकाल, इससे पहले हमने पद्धतियाँ पढ़ी, पद्धतियों के बाद हमने ग्रंथ और ग्रंथकार पढ़े। स्टूडेंट्स, ये कंटेंट ugcnet के लिए सफिशिएंट है लिटरेचर पोर्शन के लिए। आप इसको कंप्लीट पूरी क्लास लीजिए। और जो लास्ट मेरी क्लास थी काल विभाजन, उसमें से शुक्ल जी का, गणपति चंद्रगुप्त जी का, हजारी प्रसाद द्विवेदी जी का, मिश्र बंधु का, चारण ग्रियर्सन, इनके जो सॉरी ग्रियर्सन के द्वारा वर्गीकरण है, इनके जो वर्गीकरण इन्होंने काल विभाजन नामकरण दिया है, इन्हें भी याद करिएगा। ठीक है, चलिए हम स्टार्ट करते हैं आदिकाल। ये पूर्व पीठिका मतलब भूमिका जो हमने आचार्य रामचंद्र शुक्ल द्वारा जो आदिकाल के संदर्भ में उन्होंने दी है, उन, उसके बारे में यहाँ पे बताया गया है। चलिए कवर करें आगे। स्टूडेंट, साहित्य से संबंधित कोई भी प्रश्न हो, आपको कोई समस्या है तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट जरूर करिए, हम उसका निश्चित रूप से उत्तर देंगे। चलिए आदिकाल। आदिकाल के मुख्य कथन है प्राकृत की अंतिम अपभ्रंश अवस्था। प्राकृत की अंतिम अपभ्रंश अवस्था से ही हिंदी साहित्य का आविर्भाव माना गया है। हमारी भाषा संबंधित एक भाषा विज्ञान संबंधित भी प्लेलिस्ट बनी हुई है, उसमें भी हमने क्लासेस पढ़ाई हैं। आपने देखा उसके अंतर्गत हमने ये पढ़ा था कि सबसे पहले संस्कृत भाषा आई, संस्कृत में वैदिक संस्कृत, लौकिक संस्कृत को पढ़ा हमने, फिर उसके बाद पाली, प्राकृत और अपभ्रंश, ठीक है ना। मध्यकालीन आर्य भाषा के अंतर्गत हमने पाली, प्राकृत और अपभ्रंश पढ़ा। तो यहाँ पर उसी बात को स्पष्ट करते हुए कहा गया है कि प्राकृत मध्यकालीन में कौन सी थी? पहली पाली, जिसको प्रथम प्राकृत, फिर दूसरी द्वितीय प्राकृत, ठीक है, प्राकृत, और अंतिम अपभ्रंश अवस्था कौन सी थी? अपभ्रंश भाषा, ठीक है ना। तो अंतिम अपभ्रंश अवस्था से ही से ही क्या निकली है? अंतिम अपभ्रंश अवस्था से ही हिंदी साहित्य का आविर्भाव हुआ है, विकास हुआ है, उद्भव हुआ है, ठीक है, माना जा सकता है। ये किसने कहा? शुक्ल जी ने, ठीक है। ये शुक्ल जी के जो मूल टेक्स्ट है हिंदी साहित्य का इतिहास, उसमें से ही ये कथन दिए गए हैं और यही कथन आपको सरस्वती पांडे जी की बुक में, बुक में भी मिलेंगे और यही कथन आपको दृष्टि द विजन करके बुक में भी मिलेंगे। तो ये महत्वपूर्ण है और ये कोड जो है, ये कोटेशंस जो है आपको एकदम इसी तरीके से माइंड में सेट करने हैं, ठीक है, कि प्राकृत की अंतिम अपभ्रंश अवस्था, प्राकृत की, प्राकृत से जो निकली अंतिम अपभ्रंश अवस्था, प्राकृत के बाद क्या आई? पहले पहले क्या थी स्टूडेंट्स, आपने वो वाली क्लास जरूर देखिएगा, उसमें आपको बहुत अच्छे तरीके से हमने जो भाषा विज्ञान पढ़ रहे हैं, ठीक है, पहले संस्कृत, ठीक है, संस्कृत में हमने वैदिक और लौकिक पढ़ा, संस्कृत के बाद मध्य में पाली, ये तो प्राचीन आर्य भाषा थी, ठीक है, फिर पाली, प्राकृत और अपभ्रंश, अपभ्रंश के बाद फिर अंतिम अपभ्रंश जो किसकी, अपभ्रंश की, अपभ्रंश की अवस्था में भी हिंदी साहित्य का आविर्भाव हुआ। कौन सी? अंतिम अपभ्रंश, क्योंकि इसके बाद अपभ्रंश के बाद अवहट्ट आई, ठीक है, अवहट्ट आई, पुरानी हिंदी, फिर धीरे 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 इसका परिवर्तित रूप जो स्पष्ट होता गया वो हिंदी साहित्य का आविर्भाव हुआ, हिंदी आई। नेक्स्ट पॉइंट देखिए स्टूडेंट, नेक्स्ट है हिंदी साहित्य का आदिकाल संवत 1050। शुक्ल जी ने क्या कहा है, आदिकाल का जो विकास बताया है वीरगाथात्मक काल का, कि 1050 से लेकर 1375 तक महत्वपूर्ण है, फिक्स अपने दिमाग में रखिएगा। संवत 1050 से संवत 1375 तक, अर्थात महाराजा भोज के समय से लेके हम्मीर देव के समय के कुछ पीछे तक माना जाता है। कौन? महाराजा भोज। महाराजा भोज हुए थे, उनके समय से लेकर, उनके टाइम पीरियड, उनके शासन से लेकर के हम्मीर देव, हम्मीर देव, राजा हम्मीर देव के समय के कुछ पीछे तक माना जाता है। मतलब हिंदी साहित्य का इतिहास कब से माना जाता है? जब महाराजा भोज के समय से लेकर हम्मीर देव के समय के भी पीछे तक माना जाता है, ठीक है। और इन्होंने टाइम पीरियड क्या दिया आदिकाल का? 1050 से लेकर संवत 1050 से लेकर संवत 1375 तक। क्लियर? ठीक है। अगर क्लास आपको अच्छी लगती है तो वीडियो को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर करिएगा स्टूडेंट, ठीक है। मजे मजे से हम पढ़ेंगे, अच्छे तरीके से कॉन्सेप्ट क्लियर करते हुए पढ़ेंगे, लेकिन ठीक है ना, टेंशन में आकर नहीं, मजे से पढ़ेंगे। कैसे पढ़ेंगे? मजे से। चलिए आगे देखिए, राजाश्रित कवि। राजाश्रित कवि मतलब जो राजा के आश्रय में कवि थे, चारण, जिस प्रकार चारण कवि थे, जो राजा के आश्रित कवि थे, जिस प्रकार नीति, श्रृंगार आदि के फुटकल दोहे राज सभाओं में सुनाए करते थे। अब नीति मतलब धर्मशास्त्र के अनुसार, इनके अनुसार श्रृंगार से संबंधित जो दोहे सभाओं में सुनाया करते थे। अब यहाँ पर फुटकल शब्द, फुटकल मतलब छोटे छोटे, छोटे छोटे दोहे बना करके, छोटी छोटी कविताएं बना करके, छोटे छोटे रूप में फुटकल जो आसानी से, सरलता से उनके मुख से निकल जाती थी, ठीक है, राजाओं राज सभाओं में सुनाया करते थे छोटे छोटे दोहों को, दोहे के रूप में, ठीक है। नीति के बताए जाते थे, श्रृंगार के फुटकल दोहे राज सभाओं में सुनाए जाते थे, राजाओं के समक्ष सुनाए जाते थे। उसी प्रकार अपने आश्रयदाता राजाओं के, जैसे चंद्रबरदाई ने पृथ्वीराज रासो का की रचना करी, उन्होंने क्या करा, आश्रय में रहते थे चंद्रबरदाई, आश्रयदाता राजाओं के पराक्रम, चरित्रों या गाथाओं का वर्णन भी किया करते थे, ठीक है ना। पृथ्वी, जैसे रासो ग्रंथ थे, इनमें क्या था, जैसे पृथ्वीराज रासो ग्रंथ लिखा गया चंद्रबरदाई द्वारा, तो उसमें अपने आश्रयदाता जिनके समक्ष वो आश्रय कर रहे हैं, मतलब पृथ्वीराज के टाइम पीरियड को उन्होंने अपने पराक्रम में, उनके चरित्र, उनकी गाथाओं का वर्णन उस साहित्य के अंतर्गत किया। यही प्रबंध परंपरा रासों के नाम से पाई जाती है। और यही मैंने बताया आपको कि यही प्रबंध परा सिस्टम से, प्रबंध से, ठीक है, परंपरा रासों के नाम से पाई जाती है। रासों के नाम से हमें पता पड़ता है। जो हम रासो साहित्य पढ़ते हैं, हमीर देव, शार गंधर्व, का खुमार रासो, दल ये नरसिंह द्वार, ये सारे जितने भी हम रासो साहित्य पढ़ते हैं, पृथ्वीराज रासो, दलपत विजय, ठीक है, ये सब क्या है, प्रबंध रासो है। और हम जब रासो साहित्य पढ़ेंगे, सिद्ध, नाथ, जैन साहित्य के बाद जब हम रासो साहित्य पढ़ेंगे, तब हम इसमें बताएंगे किस प्रकार से वो राजा की, राजा के चरित्रों की, उनकी गाथाओं का, उनके युद्धों का, उनके पराक्रमों का वर्णन अपने साहित्य के अंतर्गत करते थे, ठीक है, जिसे लक्ष्य करके इस काल को हमने वीर गाथा काल कहा। मतलब शुक्ल जी ने, शुक्ल जी ने इस काल को वीर गाथा काल कहा, ठीक है ना। क्योंकि आपने देखा जब शुक्ल जी की आप मूल टेक्स्ट की बुक उठाएंगे, पढ़ेंगे, नहीं तो दृष्टि के स्टार्टिंग के पेजों में भी बताया गया है कि जो उन्होंने आदिकाल का विभाजन किया है, उससे पहले उन्होंने आदि सामान्य परिचय, आदिकाल और फिर देश काल इस तरीके से बांटा है, ठीक है ना। इस लक्ष्य को करके इस काल को हमने वीर गाथा काल कहा, ठीक है। आगे देखिए, अब देखिए किस प्रकार की रचनाएं होती हैं। एक मुक्तक होती है, अब प्रबंध में खंड काव्य आता है और महाकाव्य आता है। जो पृथ्वीराज रासो के द्वारा 69 सर्ग समय दिए गए हैं, ठीक है, वो इस प्रबंध काव्य के आधार पर है। और एक होता है चंपू काव्य, जो गद्य में भी और पद्य में भी दोनों का मिश्रित रूप होता है। आगे देखिए, देखिए अपभ्रंश नाम पहले पहल, ये सारे आपको जो ये वाक्य मिल रहे हैं, ये सारे आपको आचार्य शुक्ल जी की किताब के अंदर से ही मिलेंगे, ठीक है। और यही as it is Saraswati Pandey ji की बुक में भी रखे गए हैं, दृष्टि की बुक में भी रखे गए हैं। आगे देखिए, इन्होंने कहा है, एक मिनट, आगे देखिए, अपभ्रंश नाम पहले पहल, अपभ्रंश का नाम सबसे पहले पहल किसमें रखा गया? पहले पहल वल्लभी के राजा दार धारसेन द्वितीय के शिलालेख में मिलता है। किसके शिलालेख में मिलता है? वल्लभी के राजा धारसेन द्वितीय के। इंपॉर्टेंट फैक्ट स्टूडेंट, ये ऐसे पॉइंट्स हैं जो आपके हिंदी साहित्य को सुदृढ़ बनाने में महत्वपूर्ण कारगर हैं, सिद्ध होते हैं और ये आपको याद रखने ही हैं। अपभ्रंश नाम पहले पहल वल्लभी के राजा, सबसे पहले अपभ्रंश का नाम हमें कहाँ पे मिला? वल्लभी के राजा धारसेन द्वितीय के शिलालेख में मिलता है, जिसमें उसने अपने पिता गुहसेन, जिसका विक्रमी संवत बताया 650 के पहले, को संस्कृत, प्राकृत और अपभ्रंश तीनों का कवि कहा है। ये कोटेशन डायरेक्ट आ जाए, ये कहाँ से लिया गया है? आचार्य रामचंद्र शुक्ल की हिंदी साहित्य की पुस्तक से लिया गया है। अपभ्रंश का नाम, अपभ्रंश का सबसे पहले नाम हमें कहाँ मिलता है? पहले पहल वल्लभी के राजा धारसेन द्वितीय के शिलालेख में मिलता है, जिसमें उसने अपने पिता गुहसेन को संस्कृत, प्राकृत और अपभ्रंश तीनों का कवि कहा, ठीक है। किसका कहा? संस्कृत का, प्राकृत का और अपभ्रंश तीनों का कवि कहा। किसको? गुहसेन को। कौन था ये? पिता थे किसके? वल्लभी के राजा धारसेन द्वितीय के। और यहाँ पर सबसे पहले किसका पता पड़ता है? अपभ्रंश नाम पहले पहल वल्लभी के राजा के शिलालेख में, धारसेन द्वितीय के शिलालेख में मिलता है। नेक्स्ट देखिए पॉइंट, सिद्धों की उद्ग्रत रचनाओं की भाषा देश भाषा मिश्रित अपभ्रंश या पुरानी हिंदी की काव्य भाषा है। सिद्धों की जो रचनाएं हैं, अभी हम आदिकाल पढ़ेंगे, आदिकाल पढ़ रहे हैं, आदिकाल के अंतर्गत हम सिद्ध जे, सिद्ध नाथ ये सब पढ़ेंगे। जो सिद्ध साहित्य है, जो सिद्धों की रचना है ना, वो कौन सी रचना है? वेरी इंपॉर्टेंट फैक्ट है स्टूडेंट, सिद्धों ने कौन सी भाषा को अपनाया? देश भाषा मिश्रित। जो उस टाइम की देश की भाषा थी उसमें मिश्रित अपभ्रंश या पुरानी हिंदी की काव्य भाषा है। कौन सी भाषा है? सिद्धों की उद्गत रचनाओं को की भाषा देवभाषा मिश्रित अपभ्रंश या पुरानी हिंदी। मिश्रित अपभ्रंश का मतलब पुराना बिगड़ा हुआ रूप, ठीक है। तो देश भाषा मिश्रित, देश की जो उस टाइम की टाइम पीरियड की जो भाषा थी, उस समय की भाषा थी, और अपभ्रंश को मिश्रित देश भाषा मिश्रित अपभ्रंश का प्रयोग किया या पुरानी हिंदी। फिर धीरे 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 आते आते हिंदी, आधुनिक हिंदी, आधुनिक आर्य भाषा में हिंदी का एक परिष्कृत नया रूप, मानक रूप निकल कर आया, ठीक है, खड़ी बोली ये सब। नेक्स्ट पॉइंट पढ़िए स्टूडेंट। स्टूडेंट अगर स्पीड हो रही है तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में बता दीजिएगा कि मैम आप बहुत ज़्यादा स्पीड में पढ़ा रहे हैं, या अगर स्लो है तो आप ये भी बता दीजिएगा मैम आप बहुत स्लो पढ़ा रहे हैं, थोड़ा स्पीड बढ़ाइए, हम उस तरीके से आपको कंटेंट प्रोवाइड कराएंगे। लेकिन मैं ये चाहती हूँ कि हम लिटरेचर को स्टार्टिंग से बहुत बारीकी से पढ़ते हुए चले, ना केवल नेट जे आर एफ, हम assistantprofessor के लिए भी ये कवर कर रहे हैं, और किसके लिए? टीजीटी पीजीटी हिंदी में जितना भी कंटेंट आता है आपके लिटरेचर बाहर नहीं जाए, इसलिए हमने इसमें आदि, हिंदी साहित्य का इतिहास, सरस्वती पांडे जी की बुक और कौन सी दृष्टि द विजन करके बुक को भी प्रयोग कर रहे हैं अपने कंटेंट में। और आने आगे जो मैं आधुनिक हिंदी आधुनिक इतिहास पढ़ाऊंगी, ठीक है, आधुनिक साहित्य पढ़ाऊंगी, आधुनिक काल की रचनाएं, उसमें हम आधुनिक हिंदी साहित्य का इतिहास जो बच्चन सिंह के हैं उनके पॉइंट्स को भी कवर करते चलेंगे, क्योंकि उस बुक से आधुनिकता से संबंधित आधुनिक काल का पुट ज़्यादा आता है, हमें ज़्यादा वहां से कंटेंट मिलता है। किसके? बच्चन सिंह की बुक आधुनिक हिंदी साहित्य का इतिहास, ठीक है।
चलिए आगे हम यहाँ पर पढ़ते हैं पुरानी हिंदी की व्यापक काव्य भाषा का ढांचा शौरसेनी प्रस्तुत अपभ्रंश अर्थात ब्रज और खड़ी बोली पश्चिमी हिंदी का था। जो पुरानी हिंदी थी ना, अभी हमने पढ़ा ये सिद्धों ने पुरानी हिंदी का प्रयोग किया, तो इस पुरानी हिंदी की व्यापक काव्य भाषा, इस पुरा के सिंपल कहने का मतलब है जो ये पुरानी हिंदी थी ना, उसमें जो काव्य काव्य की भाषा थी, मतलब जो ग्रंथ लिखे जाते थे वो कौन से थे? शौरसेनी प्रस्तुत अपभ्रंश। शौरसेनी से अपभ्रंश निकली, ये हमने भाषा विज्ञान में पढ़ा है। शौरसेनी से जब अपभ्रंश निकली, अर्थात अप, अर्थात मतलब कहने का तात्पर्य है ब्रज और खड़ी बोली पश्चिमी हिंदी का था। कौन सी भाषा का? ब्रज और खड़ी बोली पश्चिमी हिंदी का था। ठीक है, अब नेक्स्ट पॉइंट है, देखिए आध्यात्मिक रंग के चश्मे आजकल बहुत सस्ते हो गए हैं। उन्हें चढ़ाकर जैसे कुछ लोगों ने गीत गोविंद के पदों की आध्यात्मिकता संकेत बताया, वैसे ही विद्यापति के इन पदों को भी। ठीक है, विद्यापति ने जो पद दिए हैं उनके आधार पर भी बताया कि आध्यात्मिकता के रंग, ये शुक्ल जी का ही कोटेशन है, उनकी बुक का ही, आध्यात्मिक रंग के चश्मे आजकल बहुत सस्ते हो गए हैं। उन्हें चढ़ाकर जैसे कुछ लोगों ने गीत गोविंद के पदों को आध्यात्मिक संकेत बताया, जैसे जयदेव द्वारा लिखित गीत गोविंद की पुस्तक है, उनको भी उन्होंने कईयों ने आध्यात्मिक तरीके से बताया। वैसे ही विद्यापति ने जो पद दिए हैं कीर्तिलता कीर्ति पताका में, उसमें भी उन्होंने ये कहा कि आध्यात्मिकता का पुट बता दिया। चलिए स्टूडेंट्स, ये जो टेबल है ये बहुत महत्वपूर्ण है और इस टेबल को बढ़िया तरीके से याद कर लीजिएगा। ठीक है, चलिए आप सोचते होंगे मैम तो कुछ ज़्यादा ही मजाक से पढ़ाती है। बेटा इसलिए मजाक से पढ़ाती हूँ क्योंकि मैं ये मानती हूँ शिक्षा मज़े से करनी चाहिए, आनंद के साथ, आनंदानुभूति की प्राप्ति हो तभी तो वो शिक्षा शिक्षा है, है ना। चलिए आदिकाल का नामकरण, ठीक है, और इनको देने वाले इनका नाम किन्होंने रखा, तो चारण काल जॉर्ज ग्रियर्सन, एफ ई के। तो आप ध्यान रखिएगा चारण काल जॉर्ज ग्रियर्सन, चरण जॉर्ज के हैं, चरण किसके हैं? जॉर्ज के हैं, तो चारण काल जॉर्ज ग्रियर्सन। ठीक है, एफ ई के भी ध्यान रखिए, वैसे महत्वपूर्ण जॉर्ज ग्रियर्सन है। प्रारंभिक काल मिश्र बंधु, प्रारंभिक काल मिश्र बंधु, प्रारंभ में मिश्री खाइए, कोई मीठा काम करते हैं तो प्रारंभ में हम मिश्री खाते हैं ना, तो बस प्रारंभिक मिश्र बंधु। और किनका नाम याद रखते हैं? गणपति जी का, जय गणपति महाराज की जय, यही बोलते हैं ना। तो प्रारंभ काल में हम गणेश जी की पूजा करते हैं और क्या खाते हैं? मिश्र। और सबको बंधुत्व की भावना से देखते हैं, आ जाओ आ जाओ बंधुओं, मिश्री खाओ और गणपति जी की जय करो। मिश्री मतलब प्रसाद के रूप में हम गणपति जी की, सॉरी, गणपति जी की वंदना करते हैं प्रारंभ में, जब भी कोई नया कार्य चालू करते हैं।
गणपति जी की पूजा करते हैं और सभी बंधु बांधवों को हम मिश्री खिलाते हैं। तो क्या? मिश्र बंधु गणपति चंद्र गुप्त, प्रारंभिक काल। नेक्स्ट देखिए, बीज वपन काल, महावीर प्रसाद द्विवेदी, ठीक है ना, महावीर प्रसाद द्विवेदी, बीज वपन काल, महावीर प्रसाद द्विवेदी। ये सारे नाम बहुत महत्वपूर्ण हैं, ध्यान रखिएगा। बीज वपन काल, महावीर प्रसाद द्विवेदी, ugcnet के अंतर्गत मिलान में ये पूछे जाते हैं, ठीक है। वीर गाथात्मक काल, आचार्य रामचंद्र शुक्ल। वीर गाथात्मक काल रामचंद्र, अब राम जी कैसे थे? वीर थे, तो वीर का वीर गाथात्मक काल रामचंद्र शुक्ल। बीज वपन काल महावीर प्रसाद। अच्छा, इसकी ट्रिक नहीं बताई। हम्म, देखिए महावीर जी ने क्या करा? बीजारोपण। महावीर जी ने क्या करा? बीजारोपण करा, तो बीज वपन महावीर प्रसाद द्विवेदी। अब हर किसी की ट्रिक तो नहीं बना सकती ना, जितनी बन जाती है बन जाती है अपन से, ठीक है। चलिए देखिए, सिद्ध सामंत राहुल सांकृत्यायन। राहुल कैसे थे? सिद्ध थे, सिद्ध थे ना, ठीक है ना। अपन ने कहानी पढ़ी है ना, राहुल सिद्ध सामंत काल। अब वीर काल, अब इधर देखिएगा, वीर गाथात्मक काल तो रामचंद्र शुक्ल ने, लेकिन विश्वनाथ प्रसाद मिश्र ने वीर काल कहा है। व-, संपूर्ण विश्व के नाथ कौन होते हैं? वीर होते हैं, तो वीर ही तो विश्व के नाथ बनेंगे, ठीक है ना। तो वीर काल विश्वनाथ प्रसाद मिश्र। नेक्स्ट है संधि काल और चारण काल, डॉक्टर राम कुमार वर्मा। संधि काल और चारण काल डॉक्टर राम कुमार वर्मा। संधि काल और चारण काल किनका है? डॉक्टर राम कुमार वर्मा। चरण स्पर्श राम जी को, किनका? चरण स्पर्श राम जी को, ठीक है ना। तो राम कुमार संधि काल, चारण काल राम कुमार वर्मा। आदि काल ये प्रत्येक हिंदी के विद्यार्थी को याद होगा, हजारी प्रसाद द्विवेदी जी। जय काल रमाशंकर शुक्ल रसाल। जय काल किन्होंने कहा? रमाशंकर शुक्ल रसाल। रमा शंकर जी को हमने जयकाल कहा क्योंकि वो है महाकाल, महाकालों के काल रमाशंकर शुक्ल रसाल जयकाल। इस तरीके से ध्यान रखिए, ठीक है। ऐसे सिर्फ हम ट्रिक्स वाइज किस तरीके से इनको दिमाग में रखना है इस आधार पे पढ़ेंगे, ठीक है। आधार काल सुमन राजे मोहन अवस्थी। आधार दे दिया सुमन ने मोहन को कि चलेंगे अपन घूमने, ठीक है। आधार दिया सुमन ने मोहन को, चलेंगे अपन घूमने। सुमन राजे मोहन अवस्थी आधार काल। अपभ्रंश काल धीरेन्द्र वर्मा बच्चन सिंह। अपभ्रंश काल धीरेन्द्र वर्मा बच्चन सिंह। अब ये ध्यान यहाँ रखिए कि अगर यहाँ पर आपको बहुत, अगर आपको काल विभाजन बढ़िया याद होगा ना, तो बच्चन सिंह ने अपना पहला जो हिंदी साहित्य का दूसरा इतिहास है उसमें पहला काल अपभ्रंश काल में बांटा है, उन्होंने आदि काल में नहीं बांटा, तो ठीक है। तो धीरेन्द्र वर्मा और बच्चन सिंह ने अपभ्रंश काल। वासुदेव जी, जैसे ही वासुदेव जी आए उद्भव हो गया, ठीक है, संक्रमण काल राम खेलावन पांडे। तो इसमें से स्टूडेंट जो इम्पोर्टेंट है पॉइंट्स, वैसे तो आपको ये सारे ध्यान रखिएगा, लेकिन जो महत्वपूर्ण महत्वपूर्ण है चारण काल, प्रारंभिक काल, बीजोपन काल, वीर गाथात्मक काल, सिद्ध सामंत काल, फिर इसके बाद वीर काल, संधि काल, आदि काल, ठीक है, फिर इधर अपभ्रंश काल और संक्रमण काल, आधार काल। एक दो एक दो जैसे जय काल, उद्भव काल इतनी बार नहीं आए एग्जाम में, लेकिन आप बाकी सबको ध्यान रखिएगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट हम देखें हिंदी के प्रथम कवि प्रसोता, बताने वाले कौन थे हिंदी के प्रथम कवि, जैसे पुष्य दंत या पुंड, ये किसने कहा है? शिव सिंह सेंगर को। सुनिए सुनिए सुनिए, मेरी ट्रिक सुनिए। देखिए शिव जी को हम क्या चढ़ाते हैं? पुष्प चढ़ाते हैं ना, चढ़ाते हैं, ठीक है ना, अर्पित करते हैं पुष्प। तो पुष्यदंत, पुंड, शिव सिंह सेंगर। नेक्स्ट नेक्स्ट देखिए, अब मतलब कहने का तात्पर्य यह है कि हिंदी का प्रथम कवि किसने किसको कहा है, तो शिव सिंह सेंगर ने पुष्यदंत या पुंड को कहा है। आगे हम इनके बारे में विस्तार से पढ़ेंगे स्टूडेंट्स और, ठीक है। अभी जो ये कोटेशन मुख्य हैं, डायरेक्ट प्रश्न यहाँ से आते हैं। हिंदी का प्रथम कवि पुष्यदंत पुंड, जिसको किसने कहा है, किन्होंने नाम दिया है? शिव सिंह सेंगर ने कहा है कि हिंदी के प्रथम कवि पुष्यदंत या पुंड है। तो शिव जी के समक्ष हम अभी शिवरात्रि आने ही वाली है, तो बच्चों पुष्प आप अर्पित करेंगे ही सही, ठीक है ना। देखिए नेक्स्ट देखिए, शालीभद्र सूरी गणपति चंद्र, शाली भद्र सूरी गणपति चंद्र, स्वयंभू रामकुमार वर्मा, सरहपा राहुल सांकृत्यायन, अब्दुल रहमान हजारी प्रसाद द्विवेदी, और कौन है आगे देखिए, विद्यापति डॉक्टर बच्चन सिंह, विद्यापति डॉक्टर बच्चन सिंह, मुंज चंद्रधर शर्मा गुलेरी। एक बार फिर स्टूडेंट रिपीट कर रही हूं मैं, देखिए पुष्यदंत पुंड, शिव सिंह सेंगर, ठीक है। फिर नेक्स्ट शालिभद्र सूरी, गणपति चंद्रगुप्त, स्वयंभू डॉक्टर रामकुमार वर्मा, सरहपा राहुल सांकृत्यायन, हजारी प्रसाद द्विवेदी जी ने अब्दुल रहमान, हजारी प्रसाद द्विवेदी जी ने किसको कहा है? अब्दुल रहमान, विद्यापति, डॉक्टर बच्चन सिंह, मुंज, चंद्रधर शर्मा गुलेरी। स्टूडेंट्स कल जो हम क्लास में कवर करेंगे आज बहुत ज़्यादा लंबी हो जाएगी, कल हम पढ़ेंगे ये धार्मिक साहित्य की रचनाएं, ठीक है। कोशिश करूंगी आपको एक रात को भी हिंदी साहित्य की संबंधित क्लास दूं, मतलब कल नहीं आ पाई क्लास, इसके लिए मुझे खेद है, ठीक है। तो मैं डेली चाहती हूँ आपको हिंदी साहित्य से रिलेटेड दो क्लासेस दूं। वीडियो आपको अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करिएगा, ठीक है। इससे मुझे बहुत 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 ज़्यादा भी प्रेरणा मिलती है, मोटिवेशन मिलता है कि आपको ये चीज़ समझ में आ रही है, जो मैं पढ़ा रही हूँ वो प्रत्येक विद्यार्थी तक समझ में आ रहा है, ठीक है। तो वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करिएगा। नाइट में भी आपको 9-10 बजे के बीच में भी मैं एक और क्लासेस हिंदी साहित्य से संबंधित अपलोड कर दूंगी। और काव्य शास्त्र निशा अग्रवाल जी की बुक को भी मैंने पढ़ा रही हूँ, उसमें मेरी ग्यारह क्लासेस आ गई हैं, आप वो भी देख लीजिएगा, क्योंकि उसमें आपको काव्य शास्त्र संबंधित कॉन्सेप्ट काफ़ी क्लियर होएँगे। आगे तो मैं इसके काव्य शास्त्र के नोट्स ही, नोट्स खुद के बनाए हुए नोट्स को ही समझाऊँगी, पढ़ाऊँगी, ठीक है? तो नमस्कार, धन्यवाद। Hello friends, success point Kota channel में आप सभी का स्वागत है। मैं शुभा माखीजा मैम। स्टूडेंट्स, हमने हिंदी साहित्य की सीरीज स्टार्ट कर रखी है, हिंदी साहित्य का इतिहास का, जिसमें हमारी सिक्स क्लासेस आ चुकी हैं और सिक्स क्लास में हमने आदिकाल को स्टार्ट किया था। इससे पहले ग्रंथ, ग्रंथकार, पद्धतियाँ, इनको हमने अच्छे तरीके से एक्सप्लेन करा है। स्टूडेंट्स, आप प्लेलिस्ट में जाइएगा Success Point Kota चैनल से, ठीक है, प्लेलिस्ट में जाइएगा, वहाँ पर आपको इजी वे में क्लासेस अवेलेबल हैं। और अगर आपको इससे संबंधित पीडीएफ चाहिए, कंप्लीट कंटेंट चाहिए, विषय वस्तु चाहिए, तो आप हमारे Telegram channel success point Kota channel पर आप जाइएगा, ठीक है। और अबाउट मी करके जो डिस्क्रिप्शन है वहां पर हमने इसका लिंक दे रखा है। चलिए आज हम ज़्यादा बातें ना करते हुए स्टूडेंट्स क्लास को स्टार्ट करते हैं, क्योंकि 10 जून से चौबीस जून के बीच में आपका ugcnet है और इस टाइम पीरियड में मुझे लिटरेचर भी कंप्लीट करवाना है आपका, जो मैंने खुद ने सोचा है। तो और हमारा काव्य शास्त्र जैसे क्लासेस चल रही हैं उसकी, और टाइम टू टाइम उसके नोट्स से भी रिलेटेड क्लासेस आएंगी। तो चलिए हम इसको पढ़ें और आगे आने वाली क्लासेस में मैं आपको गद्य की क्लास भी एक दूंगी, ठीक है, ताकि हम गद्य पाठ मतलब यूनिट फाइव से लेकर सिक्स टेन तक की जितनी भी यूनिट है उसको भी लाएंगे, ठीक है। चलिए इसमें अब हम स्टार्ट करते हैं। आदिकाल की हमने जो एक क्लास पहले वाली क्लास में हमने आदिकाल के अंतर्गत पढ़ा था, उसमें हमने आदिकाल के संबंधित नामकरण जैसे चारण काल, संधि काल किसने नाम दिया है, प्रारंभिक काल किसने नाम दिया है, बीजरोपण काल, नामकरण को पढ़ा था। और कुछ हमने शुक्ल जी के द्वारा लिखे हुए डायरेक्ट कथनों को भी पढ़ा। फिर इसके बाद हमने ये पढ़ा कि किस प्रकार किसने प्रथम कवि कहा है, जैसे पुष्पदंत को, पुष्पदंत किसने कहा है, शिव सिंह सेंगर ने प्रथम कवि हिंदी का, ठीक है, हिंदी का प्रथम कवि पुष्पदंत को कहा गया है। आज हम धार्मिक साहित्य की रचनाएं, अप आदिकाल के अंतर्गत धार्मिक साहित्य कौन-कौन से लिखे गए और किस-किस भाषा में किस-किस टाइम पीरियड पे लिखे गए। तो देखिए, अपभ्रंश रचनाएं धार्मिक साहित्य की रचनाएं हैं जो आदिकाल में रखी गई, अपभ्रंश रचनाएं। फिर इसके बाद सिद्धनाथ साहित्य आया, ठीक है, फिर जैन साहित्य आया, और फिर अपभ्रंश रचनाओं को हम डिटेल वाइज पढ़ेंगे, पूरा कवर करेंगे। तो सबसे पहले हम इनके जो ग्रंथ हैं, वो जो रचनाएं हैं और रचनाकार, यहाँ पर स्टूडेंट डार्क नहीं आया है, मैं एक बार आपको बता देती हूँ। यहाँ पर ये तो रचनाएं हैं, ठीक है ना, क्या है ये रचनाएं हैं और ये रचनाकार है। ये जो इधर दे रखे हैं ये क्या है, रचनाकार है, ठीक है, ये रचनाकार है।
क्लियर? ये रचनाकार है और ये रचनाएं हैं। तो अपभ्रंश में कौन कौन सी रचनाएं आई, ये धार्मिक साहित्य के अंतर्गत रखी गई। कहने का तात्पर्य यह है कि आदिकाल के अंदर जो धार्मिक साहित्य आए, धार्मिक साहित्य में कौन कौन सी रचनाएं रखी गई, तो अपभ्रंश में जितनी, अपभ्रंश के अंतर्गत जितने भी रचनाकार हुए वो धार्मिक साहित्य के थे। जैन साहित्य, सिद्धनाथ साहित्य, ठीक है, इनको रखा गया। तो सबसे पहले हम स्टार्ट करते हैं अपभ्रंश रचनाओं से। ये धार्मिक साहित्य में रखे गए, जिसे सबसे पहले जोइंदु, इनकी कई बार मिलान के प्रश्न आते हैं ugcnet में या किसी भी एग्जाम में आपने देखा हिंदी के मिलान से संबंधित प्रश्न आते हैं। एक साइड रचनाकार का नाम होता है और एक साइड रचनाओं का, जिनको हमें मिलान करना होता है, ठीक है। हम इनकी डिटेल तो विस्तार पूर्वक आगे पढ़ेंगे ही। आज जो हमें हमारी क्लास चल रही है, इससे पहले जो इम्पोर्टेंट है इनकी रचनाओं को याद रखना। आप एक शीट बना लीजिए, एक मतलब एक पतली सी कॉपी बना लीजिए जिसमें आपके, जैसे अभी हमने पहले किताबें पढ़ी, कौन-कौन से ग्रंथ और ग्रंथकार पढ़े, फिर अपभ्रंश की रचनाएं, धीरे-धीरे आप सीक्वेंस से रचनाएं लिखते जाइए, उनका टाइम पीरियड और रचनाएं किसने दी। तो सबसे पहले देखिए जोइंदु की, जिसे योगिंद्र भी कहा गया, इनकी थी परमात्म प्रकाश और योगसार। क्या थी? परमात्मा प्रकाश और योगसार। अब देखिए याद करने की ट्रिक, योगी है, जो इंदु का नाम ही योगिंद्र है, योगी है, योगी योग करेगा तो किससे मिलेगा जाके? परमात्मा से, ठीक है। परमात्मा उसका प्रकाश कर देंगे, मतलब उसको ज्ञान प्रदान कर देंगे। तो वो जो इंदु है, जो इंदु है योगिंद्र, इस तरीके से याद करिए, जो इंदु है योगिंद्र, वो क्या करेंगे? योग करेंगे, योगसार, योग करेंगे तो वो किनसे मिल जाएंगे? परमात्मा प्रकाश से। तो स्टूडेंट जितनी रचनाएं रचनाएं हैं आप अपने हिसाब से देखिए, आपको किस तरीके से इजी वे में याद होती है उस तरीके से आप इनको कवर करिए। तो पहली रचना जोइंदु, योगिंद्र, परमात्मा प्रकाश और योगसार, ठीक है। स्वयंभू, ये इंपॉर्टेंट है स्टूडेंट, स्वयंभू की इंपॉर्टेंट है, ठीक है, और जोगिंद्र की भी, सॉरी योग, जो इंदु जिसका नाम योगिंद्र है, इनकी दो रचनाएं हैं, परमात्मा प्रकाश और परमात्मा प्रकाश और योगसार, ठीक है। जो इंदु ये मतलब योगिंद्र, योगिंद्र ने योग किया तो योगसार, और क्या प्राप्त हुआ इनको? परमात्मा का ज्ञान प्राप्त हुआ, तो परमात्मा प्रकाश फैल गया इनके जीवन में। फिर नीचे है स्वयंभू, स्वयंभू पौमचर्यु, रिठे रेणमी चर्यु और स्वयंभू छंद। तो स्वयंभू से आपको ध्यान रह जाएगा स्वयंभू छंद, ठीक है। फिर पौमचर्यु और रिठे रिट रे, रेभी चर्यु, ठीक है, रिट ठे भेणी चर्यु, ठीक है, फिर देखिए नेक्स्ट, ये इंपॉर्टेंट है स्टूडेंट, स्वयंभू की पौम चर्यु, रिठ रेभी रेभी चर्यु और स्वयंभू छंद, ये तीनों को ध्यान रखिएगा। ठीक है, जिनकी ट्रिक्स बन पाएगी वो मैं जरूर आपको ट्रिक्स बताऊंगी। तो इसका देखिए, एक तो स्वयंभू छंद तो याद रहेगा, और स्वयंभू, स्वयंभू पौम, पौम रिठ, रिट ऐसे याद करिए, पौम रिट, स्वयंभू छंद, स्वयंभू छंद पौम रिट, इस तरीके से आप बार बार छह से सात बार बोलेंगे तो आपको इजी वे में याद हो जाएगा। नेक्स्ट है पुष्य, पुष्यदंत की, पुष्यदंत की तिरसठी महापुरुष गुणा अलंकार, ये महापुराण है। ऋणया कुमार चर्यु, नाग कुमार चरित्र, और नेक्स्ट, नेक्स्ट है जसहर चर्यु, यशधर चरित्र। ठीक है, पुष्यदंत की तिरसठी महापुरुष गुणा अलंकार, ऋणया कुमार चर्यु और जसहर चर्यु। ठीक है, ये तीन है इसकी, ये इंपॉर्टेंट है। इसमें से ये तिरसठी महापुरुष गुणालंकार तो कई बार एग्जाम में आई है और पूछी भी जाती है, ये ऋणय कुमार चर्यु भी, तो इन तीनों को ध्यान रखिएगा। पुष्यदंत की कौन सी है? तिरसठी महापुरा, महापुरुष गुणालंकार और ऋणय कुमार चर्यु और जसहर चर्यु। ठीक है, तिरसठी महापुरुष गुणालंकार हमारा क्या है? महापुराण है, और ऋणय कुमार चर्यु नाग कुमार चरित्र है। ठीक है, और जसहर चर्यु यशधर चरित्र है। इसके बाद वेरी इंपॉर्टेंट स्टूडेंट धनपाल की भविष्यत कहा, धनपाल की क्या है? भविष्यत कहा, इंपॉर्टेंट है स्टूडेंट ये। फिर मुनिराम सिंह की पाहुड़ दोहा, मुनि पाहुड़, मुनि ने पहाड़े दिए याद करने के लिए, क्या करा मुनि ने पहाड़े, और धनपाल जैसे धन मिला तो भविष्य खुश हो गया, भविष्यत कथा कहा। ट्रिक्स हैं जिनको हम अपने सिर्फ माइंड में याद करने के लिए समझा के रखते हैं इनको। धनपाल भविष्यत कथा, धन मिला तो भविष्य निखर गया, भविष्यत कहा। मुनि राम सिंह, मुनि ने क्या दिए? दोहे याद करने के लिए दिए या पहाड़े ध्यान करने के दिए? मुनि राम सिंह ने, मुनि ने हमें क्या दिए? दोहे याद करने के लिए या पहाड़े, पाहुड़ दोहा, इस तरीके से ध्यान रखिए। ठीक है स्टूडेंट, हेमचंद्र वेरी इंपॉर्टेंट है। सिद्ध हेम या शब्दानुशासन प्राकृत व्याकरण बताया गया है इसके अंतर्गत। देखिए इनके चार ग्रंथ है, सिद्ध हेम या हेम शब्दानुशासन करके भी पूछा जाता है, हेम शब्दानुशासन करके भी ये ये ग्रंथ पूछी जाती है। ठीक है, नेक्स्ट है कुमारपाल चरित्र, तीसरा योग शास्त्र, चौथा छंदानुशासन, पांचवा देशी नाम माला कोश और छठा है द्राश्रम काव्य। ठीक है, छह हैं, छह में से आप इनके इंपॉर्टेंट देखिए, सिद्ध हेम शब्दानुशासन, कुमारपाल चरित्र, योग शास्त्र, छंदानुशासन और देशी नाम माला, नाम माला कोश, ये पांचों ही महत्वपूर्ण है और सबसे ज्यादा महत्वपूर्ण ये है आपकी शब्दानुशासन और कुमारपाल चरित्र। ठीक है, फिर सिक्स्थ है दयाश्रम काव्य।
नेक्स्ट देखिए जिंदत सूरी जिंदत सूरी सूरी उपदेश रसायन रास इंपॉर्टेंट है, सोमप्रभ सूरी कुमारपाल प्रतिबोध। अब देखिए इन्होंने लिखी हेमचंद ने कुमारपाल चरित्र। हेमचंद ने क्या लिखी थी? कुमारपाल कुमारपाल चरित्र, चरित्र पर लिखा इन्होंने। किस पर लिखा है स्टूडेंट? कुमारपाल चरित्र। और फिर सोमप्रभ सूरी ने क्या करा? कुमारपाल प्रतिबोध, ये ध्यान रखिएगा, ठीक है। सोमप्रभ सूरी ने कुमारपाल प्रतिबोध और हेमचंद ने कुमारपाल चरित्र, ठीक है, चरित्र। फिर जैनाचार्य मेरुतुंग प्रबंध चिंतामणि, जैनाचार्य मेरुतुंग ने कौन सी बताई? प्रबंध चिंतामणि। और लक्ष्मीधर जो संकलन करता थे प्राकृत प्रेगलम, ठीक है। ये पूरी जो ग्रंथ है, जो रचनाएं हैं स्टूडेंट्स, आपको ध्यान रखना है कैसे भी करके, लेकिन आपको ये जो बहुत बेस्ट तरीके से तैयारी कर रहा है स्टूडेंट्स, तो उसको ये ध्यान जरूर रखना है कि अपभ्रंश में ये ये रचनाएं आई थी, तो हमें यही लेखक ध्यान रखने हैं, जोइंदु, स्वयंभू, पुष्यदंत, धनपाल, मुनिराम सिंह, ठीक है, हेमचंद्र, फिर जिंदा सूरी, सोमप्रभ सूरी, जैनाचार्य मेरुतुंग, लक्ष्मीधर, ठीक है। एक बार मैं फिर रिपीट कर देती हूँ, जोइंदु, योगिंद्र, परमात्मा प्रकाश, योगसार, स्वयंभू, पौमचर्यु, रिठे रिठे भी चर्यु और स्वयंभू छंद, पुष्यदंत तिरसठी महापुरुष, गुणालंकार, अणिया कुमार चर्यु, जसहर चर्यु, धनपाल भविष्यत कहा, मुनिराम पाहुण दोहा, हेमचंद सिद्ध हेम शब्दानुशासन, प्राकृत व्याकरण है इसके अंतर्गत, कुमारपाल चरित्र, योग शास्त्र, छंदानुशासन, देशी नाम माला कोश, ठीक है। इस प्रकार से आप इनको ध्यान रखिएगा। फिर नेक्स्ट है सिद्धनाथ साहित्य। नेक्स्ट क्या है स्टूडेंट? सिद्धनाथ साहित्य। इनके रचनाकार सरहपा, शबरपा, लुईपा, डोंडीपा, डोम्बिपा और गोरखनाथ। सिद्धनाथ, नाथ में हमें गोरखनाथ जी को पढ़ना है, ठीक है। अब देखिए जो सिद्ध हुए थे सरहपा, वेरी इंपॉर्टेंट है, दोहा कोश चर्या गीत कोश। कौन सी है सरहपा की? दोहा कोश चर्या गीत कोश। स्टूडेंट्स यहाँ पर मैं आपको विस्तार से पढ़ा रही हूँ, जब बाद में ये इतिहास पूरा हो जाएगा तो मैं कुछ शॉर्ट ट्रिक्स लेकर भी इनको अलग से समझाऊंगी। आगे की क्लासेस जब आएंगी तो शॉर्ट, शॉर्ट में इनको किस तरीके से अपन को इजी वे में याद रखना है वो मैं आपको यहाँ पर लेकर आऊंगी क्लासेस भी, ठीक है। सरहपा, दोहा कोश, चर्या गीत कोश, शबरपा, चर्यापद, ठीक है। इन्होंने चर्या गीत लिखी है और इन्होंने चर्यापाद लिखा है। क्या लिखा है? चर्यापाद, ठीक है। किन्होंने? शबरपा ने। लुईपा, लुईपा बुद्धोदय अभिसमय गीतिका, लुईपा बुद्धोदय, लुईपा का क्या है स्टूडेंट? बुद्धोदय अभिसमय गीतिका, ठीक है। डोम्बिपा, डोम्बी गीतिका योगचर्या, डोम्बी गीतिका, डोम्बी से डोम्बी, डोम्बिपा से याद हो जाएगा, डोम्बी गीतिका, योगचर्या और अक्षय दिकोपदेश, अक्षय सॉरी अक्षर दिकोपदेश क्या है इनकी? अक्षर दिको द्विकोपदेश, ठीक है। एक बार फिर देखिए, सरहपा, दोहा कोश चर्या गीत, अब शबरपाद, चर्यापाद, लुईपा, बुद्धोदय, अभिसमय गीतिका, डोम्बिपा, डोम्बिपा, डोम्बी गीतिका, योगचर्या, ठीक है, योगचर्या और अक्षर दिव्यो को उपदेश, अक्षर दिको दिव्यो सॉरी दिकोपदेश, अक्षर दिकोपदेश, ठीक है, ये ध्यान रहेंगे, ये सिद्ध साहित्य थे। फिर इसके बाद देखिए गोरखनाथ, नाथ साहित्य में गोरखनाथ संस्कृत ग्रंथ थे इनके, सिद्ध सामंत पद्धति, विवेक मार्तंड, शक्ति संगम तंत्र, निरंजन पुराण, वैराट पुराण, गो गोरक्ष शतक, योग सिद्धांत, योग चिंतामणि, गोरखबानी, संपादक इनके पीर पीताम्बर दत्त बरतवाल, जिन्होंने चौदह ग्रंथों का संकलन किया। इंपॉर्टेंट स्टूडेंट ये है योग चिंतामणि, गोरख बानी, इनकी गोरख बानी इंपॉर्टेंट है, जिसको जिनका संपादक पीताम्बर दत्त बरतवाल ने किया था, कितने? चौदह ग्रंथों में। इंपॉर्टेंट फैक्ट है स्टूडेंट, इसको ध्यान रखिएगा, ठीक है। अपने नोट्स में हैंड डाउन नोट डाउन करते चलिए, ठीक है। गोरख बानी संपादक पीताम्बर दत्त बरतवाल, चौदह ग्रंथों का संकलन, ठीक है। ऊपर के देखिए, ऊपर में सिद्ध सिद्धांत पद्धति, संस्कृत ग्रंथ थे, विवेक मार्तंड, ये जो है वैराट पुराण, ये इंपॉर्टेंट है, योग सिद्धांत, ठीक है। चलिए आगे पढ़े। जैन साहित्य, जैन साहित्य में देखिए स्टूडेंट्स, जैन साहित्य देवसेन, देवसेन इसका वेरी इंपॉर्टेंट है स्टूडेंट, श्रावकाचार्य। देवसेन की जो पहला ग्रंथ है श्रावकाचार्य, और फिर उसके बाद है बृहत नय चक्र, या बृहत भी कह सकते हैं आप इसको, बृहत नय चक्र, दम्ब दब सहाय प्रयास, दब सहाय प्रयास। स्टूडेंट्स जो शुक्ल जी की बुक है, मूल टेक्स्ट के अंदर श्रावकाचार्य और दब सहाय प्रयास का उल्लेख किया गया है। फिर नए च, नए चक्र, लघु नय चक्र, दर्शन शास्त्र, आराधना सार, तत्वासार, भाव संग्रह, साव्य धम्य दोहा। तो इन इन दोनों में से जो महत्वपूर्ण है स्टूडेंट्स ये है एक तो श्रावकाचार्य, दम्भ सहाय प्रयास, बृहत नय चक्र और दर्शन शास्त्र, ठीक है, ये तीन इंपॉर्टेंट है। और थोड़े बहुत आप ध्यान रखिएगा, लेकिन इन तीनों को तो ध्यान से रखिएगा कि श्रावकाचार्य, बृहत नय चक्र जिसको दम्भ दम्भ सहाय प्रयास कहा गया है, और दर्शन शास्त्र, दर्शन सार, ठीक है। नेक्स्ट देखिए शालिभद्र सूरी, शालिभद्र सूरी बुद्धिरास शिव शिष्य शिवी संग्रहकर्ता, ठीक है, भरतेश्वरी बाहुबली रास। तो इन दोनों शालिभद्र सूरी की दोनों महत्वपूर्ण है, बुद्धि रास और भरतेश्वरी बाहुबली रास। ये तो कई बार एग्जाम्स में, प्रीवियस एग्जाम में, पीवाईक्यूज में आप देख, आपको देखने को मिलेगा, ये बहुत बार पूछा गया है भरतेश्वरी बाहुबली रास। नेक्स्ट देखिए स्टूडेंट्स, आसुक कवि, आसुक कवि चंदन वाला रास, जीव दया रास। कौन सी? आंसू कवि की चंदन वाला रास और दीव, जी, जीव दया रास। फिर विनय चंद्र सूरी, नेमीनाथ चौपई, विनय विनय चंद्र सूरी की क्या है? नेमीनाथ चौपई। और जिन धर्म जिन धर्म सूरी, जिन धाम भी कहा है, इनकी है स्थू, स्थूली भद्र रास। दोनों इंपॉर्टेंट है स्टूडेंट्स, ये सारी आपको ध्यान रखनी है। शालीभद्र सूरी की भी, आसुक कवि की भी, विनय चंद्र सूरी की भी और जिन धर्म सूरी, स्थूली भद्र रास, विनय चंद्र नेमीनाथ चौपई, ठीक है, आसुक चंदन वाला रास, जीव दया रास। फिर है मुनि सुमति गण, नेमीनाथ दास, नेमीनाथ रास, ठीक है। मुनि सुमति गण की क्या है? नेमीनाथ रास, विजय सेन सूरी की रेवंत गिरिरास, ये इंपॉर्टेंट है स्टूडेंट। विजय सेन सूरी की रेवंत गिरिरास, कल्हण की आबू रास, कल्हण की आबू रास। फिर देखिए जिन चंद्र सूरी, जिन चंद्र सूरी फागु, राजशेखर सूरी श्री नेमीनाथ फागु, विरह दे, देसावरी फागु, देलन की गय कुमार रास, चंदन मुनि पुराण रास, योग चंद्र मुनि योग सार। इनमें से जो इंपॉर्टेंट है स्टूडेंट्स मैं आपको बता देती हूँ, जो महत्वपूर्ण है आपको याद होनी ही चाहिए। एक तो देवसेन की, शालीभद्र सूरी की, ठीक है, फिर आसुक कवि की। आसुक कवि के बाद देखिए विनय चंद्र सूरी, जिन धर्म सूरी, मुनि सुमति गण, विजयसेन सूरी, ठीक है, और हाँ बस ये विजयसेन सूरी तक आप ध्यान रखिएगा स्टूडेंट्स, महत्वपूर्ण है विजयसेन सूरी तक, ठीक है। आगे देखिए अपभ्रंश रचनाएं। अब हम इनको जो हमने अभी जैन साहित्य, जो अभी हमने अपभ्रंश रचनाएं पढ़ी, ठीक है, अप धार्मिक साहित्य के अंतर्गत अपभ्रंश रचनाएं पढ़ी, फिर हमने आ, क्या कहते हैं जैन साहित्य, जैन साहित्य, सिद्ध और नाथ साहित्य को पढ़ा, जैन साहित्य को पढ़ा। अब हम इसके अंतर्गत अपभ्रंश रचनाओं को पढ़ेंगे। अपभ्रंश रचना में कौन कौन से कवि आए, उनके जन्म, उनके स्थान और उन्होंने अपनी रचना के अंतर्गत क्या विशेषताएं हैं, इसको समझेंगे। चलिए देखिए इनका फर्स्ट पॉइंट, इसका अपभ्रंश रचना का, डॉक्टर हरदेव बाहरी ने सातवीं सदी से ग्यारहवीं सदी तक, सातवीं सदी से लेके ग्यारहवीं सदी के अंत को अपभ्रंश का स्वर्णकाल का, स्वर्णकाल मतलब कि इस टाइम पीरियड पर अपभ्रंश की रचनाएं बहुत लिखी गई, अपभ्रंश भाषा से संबंधित रचनाएं बहुत लिखी गई, इस वजह से ये एक गोल्डन टाइम था अपभ्रंश का। क्या था? स्वर्णकाल था। अब देखिए इसमें अपभ्रंश में तीन प्रकार के बंद मिलते हैं। इंपॉर्टेंट फैक्ट है स्टूडेंट, अपभ्रंश में तीन प्रकार के बंद मिलते हैं। एक तो दोहा बंद और पदड़िया बंद और गेय पद बंद, मतलब गीत गाने योग्य पदों से, पद्धतियों से संबंधित और दोहों से। तो अपभ्रंश में तीन प्रकार के बंद मिलते हैं, दोहा बंद, पद, पडिया बंद और गेय पद बंद, ठीक है। अपभ्रंश का चरित्र काव्य किसी चरित्र विशेष पर आधारित काव्य है, ठीक है। पद्धति मतलब किसी चरित्र पर, किसी की विशेषताओं पर आधारित है। ये देखिए किसी पद्धति पर अपभ्रंश का चरित्र काव्य, जो अपभ्रंश में चरित्र काव्य लिखे गए वो किसी चरित्र विशेष पर आधारित पद्य बंद में लिखा गया है, ठीक है। ये सोलह मात्राओं का छंद होता है। इसमें लिखे जाने वाले काव्यों को पद्या बंद कहा जाता है। आपको इतना ये ध्यान नहीं रखना कि इतना सारा आप इसको समझिए, बस आप इतना ध्यान रखिए कि अपभ्रंश में तीन प्रकार के बंद होते हैं, दोहा, पददिया और गेय पेय बंद, ठीक है। गाने योग्य दोहों पर आधारित, और जो ये छंद है, ये छंद में सोलह मात्राओं का छंद होता है, ठीक है। और ये किसी के चरित्र विशेष के आधार पर होता है, किसी पद्धति के आधार पर होता है। चरित्र काव्य में पद्धतियां बंद छंद की आठ आठ पंक्तियों के बाद धता दिया जाता है, जिसे कड़वक कहते हैं। तो आप इतना ये चीज महत्वपूर्ण नहीं है, ठीक है। इसमें से आप इस फैक्ट को लिख सकते हैं। देखिए, ये अपभ्रंश का चरित्र काव्य किसी चरित्र विशेष पर आधारित काव्य होता है, जो ये पद्धतियां है और पद्धतियां बंद, और बाकी गेय गीत संबंधी और दोहा दोहों के आधार पर होता है, ठीक है। और हरदेव बिहारी ने क्या बताया कि अपभ्रंश का स्वर्णकाल कब का था? सातवीं शताब्दी से ग्यारहवीं शताब्दी, सातवीं से ग्यारहवीं शता सॉरी ग्यारहवीं शताब्दी तक। देखिए, सातवीं से ग्यारहवीं तक का जो टाइम पीरियड था, ठीक है, ये जो समय था अपभ्रंश का स्वर्ण काल था। ये किसने कहा? डॉक्टर हरदेव बाहरी ने, ठीक है। ये इंपॉर्टेंट फैक्ट है जिसको हमें ध्यान रखना है। और अपभ्रंश के तीन बंद होते हैं, तीन बंद मिलते हैं अपभ्रंश भाषा में, दोहा, पद्दिया और गेय पेय बंद, ठीक है। चलिए आगे हम देखते हैं, जो पद्धतियां है वो किसके लिए होता है? चरित्र विशेष पर आधारित होता है, पद्धति पर आधारित होता है। आगे देखिए, जो सबसे महत्वपूर्ण है स्टूडेंट, योगिंद्र योगिंद्र छठी शती के कवि जोइंदु से दोहा छंद का आरंभ माना जाता है। दोहा छंद का आरंभ कहाँ से माना जाता है? जोइंदु कवि से। तो प्रश्न आ सकता है कि दोहा छंद का आरंभ कब से माना गया? तो आरंभ माना गया जोइंदु से, कवि जोइंदु। और अपभ्रंश से दोहे की शुरुआत मिलती है, अपभ्रंश से ही दोहों की शुरुआत, दोहे छंद की जो शुरुआत है वो हमें कहाँ से मिलती है? अपभ्रंश से। फैक्ट इंपॉर्टेंट है स्टूडेंट, ध्यान से सुनिएगा, ठीक है। अपभ्रंश से दोहे की शुरुआत मिलती है। और जोइंदु की दो रचनाएं हमने पहले पढ़ी, परमात्मा प्रकाश और योगसार, ठीक है। फर्स्ट हमने कवि पढ़े जोइंदु, जो अपभ्रंश की रचनाएं हैं, और ये किसके अंतर्गत रखी गई हैं? धार्मिक साहित्य के अंतर्गत। छठी शती के कवि जोइंदु से दोहा छंद, छंद का प्रारंभ मिलता है। तो हम इसमें देखिए एक बार स्टूडेंट्स, देखिए जोइंदु जो हमें फैक्ट याद रखना है, दोहा छंद का आरंभ, दोहे की शुरुआत, अपभ्रंश से दोहे की शुरुआत हुई, दो रचनाएं परमात्मा प्रकाश और योगसार। क्लियर? आई थिंक आप सबको समझ में आया। चलिए नेक्स्ट, स्वयंभू छंद, स्वयंभू, ठीक है, ये इंपॉर्टेंट है अपभ्रंश के रचनाकार कौन? स्वयंभू, ठीक है। अब देखिए हम्म स्टार्ट करें स्टूडेंट्स, बोर तो नहीं हो रहे ना? ठीक है, वीडियो आपको अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर करिए। और स्टूडेंट्स मैं यही कहूँगी, इस वीडियो को सीक्वेंस से देखिए, जब आप देखेंगे तो आपको बहुत अच्छा लगेगा, आपको, आपको लगेगा कि हम जो पढ़ रहे हैं वो एक ऑथेंटिक कंटेंट पढ़ रहे हैं, विषय वस्तु पढ़ रहे हैं, और जो हमें इस प्लेटफॉर्म पे मिल रही है वो एक ऑथेंटिक अच्छी मिल रही है। और सीक्वेंस से पढ़ेंगे तो आपका हिंदी साहित्य का इतिहास बहुत अच्छे तरीके से क्लियर होगा। आप अपने नोट्स भी तैयार करिए, पीडीएफ आपको Success Point चैनल पर हमेशा अवेलेबल मिलेगी। ठीक है स्टूडेंट्स, मैं ये हंड्रेड परसेंट आपसे कह सकती हूँ कि ये कंटेंट आपको अगर आप पेड कोर्स भी लेंगे ना कहीं से तो उससे ज़्यादा ही मिलेगा आपको, ठीक है ना। क्योंकि आप देखिए यहाँ पर मैं सिर्फ एक बुक को लेकर नहीं, मैंने दो तीन बुकों को सिलेक्ट करके वहाँ वहाँ से फ़ोटो लेकर के पीडीएफ बना करके ले बना कवर कराती हूँ। तो वीडियो आपको अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करके जाइएगा और क्लास पूरी देखिए, तभी आपको हमेशा से स्टार्टिंग फर्स्ट क्लास से देखिए, अच्छा कंटेंट मिलेगा, अच्छे तरीके से समझेंगे आप। चलिए नेक्स्ट देखिए स्वयंभू छंद, सॉरी स्वयंभू, ठीक है, कौन से रचनाकार? स्वयंभू। स्वयंभू को सात सौ तिरासी ईस्वी को जैन परंपरा का प्रथम कवि माना जाता है। हमने <clears throat> कौन सी परंपरा का? जैन परंपरा का प्रथम कवि, लेकिन इसको अपभ्रंश में भी रखा गया है, ठीक है, क्योंकि अपभ्रंश की रचनाएं इसमें मिल, रचनाएं हैं, ठीक है। ये तीन ग्रंथ आते हैं इनके, हमने तीन ग्रंथ पढ़े, कौन कौन से? पौमचर्यु, रिठेडेमी चर्यु और स्वयंभू छंद पढ़ा, ठीक है। तीन ग्रंथों, तीनों ग्रंथों के नाम ध्यान रखने। पौमचर्यु में राम का चरित्र विस्तार वर्णित है। पौमचर्यु में जो ये है इसमें किसका विस्तार है? राम के चरित्र से संबंधित विस्तार है, जिसमें राम को अंत में मुनिंद्र से उपदेश के बाद जैन आदर्शों के अनुकूल निर्वाण प्राप्त करते दिखाया गया है। क्या दिखाया गया है? पौमचर्यु में राम का चरित्र विस्तार है, राम के चरित्र का वर्णन किया गया है, जिसमें राम को अंत में, राम को अंत में किससे? मुनिंद्र से, किससे उपदेश लेते हुए? मुनिंद्र से उपदेश के बाद जैन आदर्शों के अनुकूल निर्वाण प्राप्त करते दिखाया गया है। कि निर्वाण प्राप्ति करते दिखाया गया है किनके उपदेशों से? मुनिंद्र। मुनिंद्र के उपदेशों से, आचार्य मुनिंद्र जो थे उनके उपदेशों के बाद जैन आदर्शों के अनुकूल, जो जैन के आदर्श होते हैं, जो नियम होते हैं, उनके अनुसार राम जी को क्या दिखाया गया है? निर्वाण प्राप्त करते दिखाया गया है। कौन से दो है, कौन से ग्रंथ में? पौमचर्यु में, ठीक है। तो पौमचर्यु कई बार प्रश्न आता है कि पौमचर्यु किसका, किसका वर्णन किया गया है? तो राम के चरित्र के विस्तार का वर्णन किया गया है, ठीक है। इनका टाइम पीरियड क्या था? सात सौ तिरासी, और जैन परंपरा के ये प्रथम कवि माने जाते हैं। इनको इनको अपभ्रंश में भी इसलिए रखा गया है स्टूडेंट क्योंकि इन्होंने अपभ्रंश साहित्य लिखा है, ठीक है? अपभ्रंश से संबंधित इन्होंने रचनाएँ करी हैं। तो जैन परंपरा के प्रथम कवि माने जाते हैं स्वयंभू, सात सौ तिरासी इनकी रचना, इनके ग्रंथ पौमचरु, रिठेमेणी चरु, स्वयंभू छंद और पौमचरु में रामचरित्र का वर्णन है। रामचरित्र में इन्होंने राम राम जी ने मुनिंद्र से, मुनिंद्र के मुनिंद्र से दीक्षा लेकर या उपदेश सुनकर के जो जैन आदर्शों के अनुकूल क्या करा इन्होंने, निर्वाण की प्राप्ति करी। अब देखिए स्टूडेंट इतना पढ़ना हमें आवश्यक नहीं है। आगे देखिए जो नेक्स्ट पॉइंट देखिए, यह अप, मैं आपको पीडीएफ पूरी दे दूँगी, अगर आपको स्वेच्छा से आप पूर्व पढ़ना चाहें तो आप जरूर पढ़िएगा, लेकिन मैं यहाँ पे महत्वपूर्ण पॉइंट्स बता रही हूँ कि क्या-क्या है हमें नोट डाउन करने अपने नोट्स में, ठीक है। ये अपभ्रंश का आदि कवि माना जाता है। कौन? स्वयंभू अपभ्रंश के क्या कहे जाते हैं? आदि काव्य। ये सॉरी, ये देखिए अपभ्रंश का आदि काव्य कौन? पौमचरु को। पौमचरु को क्या माना जाता है? अपभ्रंश का आदि काव्य माना जाता है, ठीक है। ये अपभ्रंश का आदि काव्य किसे माना जाता है? पौमचरु को। <coughs> देखिए फिर आगे देखिए, स्वयंभू को, स्वयंभू को अपभ्रंश भाषा का वाल्मीकि तथा व्यास कहा जाता है। इंपॉर्टेंट फैक्ट है स्टूडेंट, स्वयंभू को अपभ्रंश भाषा का वाल्मीकि तथा व्यास कहा जाता है। इन्होंने अपनी भाषा को देशी भाषा कहा। किन्होंने? स्वयंभू ने। स्टूडेंट्स यहाँ पर ये जो है हमारे कई फैक्ट्स, इनको पढ़ने की आवश्यकता नहीं है। ये दृष्टि की बुक में है, मैंने आपसे पहले ही कहा दृष्टि में बहुत कुछ दे रखा है जिसमें हमें पढ़ने की आवश्यकता नहीं है इतना डीप में, क्योंकि जो जो महत्वपूर्ण कंटेंट टॉपिक्स हैं स्वयंभू में से हमें क्या-क्या सिलेक्टेड पढ़ना है उसी को ही कवर करना है। ऐसे तो लिटरेचर कितना लंबा हो जाएगा, ठीक है ना। देखिए स्वयंभू के आगे यहाँ पर देखिए, स्वयंभू को अपभ्रंश का अपरम भाषा, अपभ्रंश भाषा का वाल्मीकि तथा व्यास कहा जाता है। इन्होंने अपनी भाषा को देशी भाषा कहा, ठीक है। अब देखिए राहुल सांकृत्यायन के दो कोटेशन, स्वयंभू हिंदी के सर्वोत्तम कवि हैं, राहुल सांकृत्यायन ने कहा। वैसे तो इनको अपभ्रंश भाषा का क्या कहा जाता है? वाल्मीकि और व्यास, लेकिन ये क्या मानते हैं? हिंदी के सर्वोत्तम कवि कौन? राहुल सांकृत्यायन। स्वयंभू का रामायण हिंदी का सबसे पुराना और सबसे उत्तम काव्य है। किन्होंने कहा है? राहुल सांकृत्यायन। ये चारों जो कोटेशन है स्टूडेंट्स ढंग से आपको याद रखना, बहुत बार एग्जाम में पूछे गए हैं और बहुत महत्वपूर्ण है। स्वयंभू को अपभ्रंश का क्या कहा जाता है? अपभ्रंश भाषा का वाल्मीकि तथा व्यास। इन्होंने अपनी भाषा को देशी भाषा कहा। स्वयंभू का रामायण हिंदी का सबसे पुराना और सबसे उत्तम काव्य है। स्वयंभू हिंदी के सर्वोत्तम कवि हैं। नेक्स्ट देखिए स्टूडेंट्स, पुष्यदंत।
पुष्यदंत मूलतः ये शैव थे, परंतु बाद में आश्रयदाता के अनुरोध से ये जैन हो गए। ठीक है, आप सोच रहे होंगे अभी तो हम अपभ्रंश भाषा के अपभ्रंश रचनाएं पढ़ रहे हैं और फिर ये जैन जैन कैसे हैं, लेकिन ये है मूलतः माने इनको जैन कहा गया, लेकिन उन्होंने लिखा तो अपभ्रंश रचना है ना, तभी इनको अपभ्रंश में रखा गया। ठीक है, तो पुष्यदंत मूलतः शैव थे, परंतु वास्तव में आश्रयदाता के अनुरोध अनुरोध से ये जैन हो गए। आश्रयदाता मतलब जिनके आश्रय में ये रहे, उनके अनुरोध, उनके कहने से ये क्या हो गए, जैनी हो गए। फिर इनके बाद देखिए, इनके समय को लेकर विवाद है, इनका कोई टाइम पीरियड फिक्स नहीं है, इनके समय को लेकर विवाद है। शिव सिंह सेंगर ने सातवीं शताब्दी तथा हजारी प्रसाद द्विवेदी जी ने नौवीं शताब्दी माना है। ठीक है, ये इंपॉर्टेंट फैक्ट है। शिव सिंह सेंगर ने कौन सी शताब्दी, शिव सिंह सेंगर ने सातवीं शताब्दी और हजारी प्रसाद द्विवेदी जी ने नौवीं शताब्दी माना है। सामान्यतः नौ सौ बहत्तर ईस्वी इनका समय माना गया है। सामान्यतः कितना माना गया है इनका स्टूडेंट समय नौ सौ बहत्तर, मतलब दसवीं शताब्दी इनका समय माना गया है। शिव सिंह सेंगर सातवीं मानते हैं और हजारी प्रसाद द्विवेदी नौ, वैसे माना जाए तो दसवीं शताब्दी इनका समय माना गया है नौ सौ बहत्तर ईस्वी। ठीक है, फिर आगे देखिए इनकी रचनाएं, इनकी रचनाएं बहुत महत्वपूर्ण है स्टूडेंट सबकी और टाइम पीरियड। ठीक है, इनकी रचनाओं में तिरसठी महापुरुष गुणालंकार महापुराण, ऋणय कुमार चरियु, नाग कुमार चरियु, जसहर चरियु, यशोधर चरी चरित्र, इनकी रचनाओं को तो आप रटी डालना कैसे भी हो, लेकिन अपन को रटना जरूर है। ठीक है ना, रटना मतलब समझ के ट्रिक से अपने दिमाग में फिक्स रखना है। ठीक है, तिरसठी महापुरुष गुणालंकार महापुराण, ऋण कुमार चरियु नागपुराण और जसर चरियु यशोधर चरित्र। ठीक है, फिर इसके बाद देखिए रामचंद्र शुक्ल ने इनके दो ग्रंथों का उल्लेख करा है, आदि पुराण और उत्तर पुराण। ये इंपॉर्टेंट फैक्ट है कि स्टूडेंट्स रामचरित्र रामचंद्र शुक्ल का जो हिंदी साहित्य आपको मिलेगा, आप मूल टेक्स्ट जब पढ़ेंगे तो उसके अंदर उन्होंने रामचंद्र शुक्ल ने दो ग्रंथों का उल्लेख करा है। किनका किनका दो उल्लेख करा है, ठीक है, किनके, पुष्यदंत का। अभी अपन क्या पढ़ रहे हैं, पुष्यदंत पढ़ रहे हैं ना, ठीक है ना, पुष्यदंत का दो उल्लेख करें इन्होंने पुष्यदंत के। देखिए दो उल्लेख करें इन्होंने पुष्यदंत के आदि, दो पुष्यदंत के जो दो ग्रंथों का, दो और ग्रंथों का उल्लेख करा है, आदि पुराण और उत्तर पुराण। इन दोनों को चौपाइयों में रचित करा गया है। ये इंपॉर्टेंट फैक्ट इसलिए बनता है क्योंकि ये डायरेक्ट आपके रामचंद्र शुक्ल जी की बुक से लिया गया है, आचार्य रामचंद्र शुक्ल की हिंदी साहित्य के इतिहास बुक से लिया गया है। तो इनके तीन जो ग्रंथ है वो तो ये है तिरसठी महापुराण गुणालंकार महापुराण, ठीक है, फिर है दूसरा ऋणय कुमार अलंक ऋणय कुमार चरित्र और जसहर चरित्र, ठीक है, जसहर चरियु। और रामकुमार वर्मा, रामकुमार शर्मा सॉरी शुक्ल जी ने दो बताए हैं, आदि पुराण और उत्तर पुराण, ये दोनों ही चौपाइयों में रचित रचनाएं हैं। फिर इसके महापुराण में तिरसठ महापुरुषों का जीवन चरित्र है, ठीक है, इनके जो महापुराण है ये वाली, ये जो महापुराण है ना, तिरसठी महापुरुष गुणालंकार, जो ये है तिरसठी महा, महापुरुष गुणालंकार, इसमें तिरसठ महापुरुषों का जीवन चरित्र है। प्रश्न आता है कि कितने महापुरुषों का जीवन चरित्र वर्णन है इसमें, तो महा तिरसठ का। वैसे उस उस नाम से हमें पता पड़ता है तिरसठी महापुरुष गुणालंकार। तीनों चरित्र आख्यान काव्य है, तीनों चरित्र क्या है, आख्यान काव्य है तथा चौपाई में है, ठीक है। आगे देखिए स्टूडेंट्स, जो देखिए स्वयं को क्या कहते हैं, अभिमान मेरु, काव्य अलंकार और कविकुल तिलक आदि की उपाधि दी है। किसने उपाधि दी है, किन्होंने, किसका पढ़ रहे हैं अभी हम, देखिए पुष्यदंत जी का। पुष्यदंत जी ने क्या कहा है, अभिमान मेरु, ठीक है, अपने आप को। ये जो इम्पोर्टेंट फैक्ट्स है स्टूडेंट्स, इतनी सारा डिटेल नहीं पढ़ना, जिन पर मैंने टिक किया है उन्हीं को ही नोट डाउन करना है स्टूडेंट्स, क्योंकि यही महत्वपूर्ण है, ठीक है। हाँ देखिए, स्वयं को इन्होंने अभिमान मेरु, काव्य रत्नाकर, कविकुल तिलक आदि की उपाधियां दी हैं। कौन सी उपाधियां दी हैं? अभिमान, अभिमान मेरु और काव्य रत्नाकर, कविकुल तिलक। फिर दूसरा है डॉक्टर भयानी ने इन्हें अपभ्रंश का भवभूति कहा है। किसने? डॉक्टर भयानी ने इनको क्या कहा है? डॉक्टर भयानी ने इनको अपभ्रंश का भवभूति कहा है, ठीक है, क्लियर। फिर नेक्स्ट देखिए, पुष्यदंत ने साहित्य रचना शुद्ध धार्मिक भाव से की है। पुष्यदंत ने जो रचना करी है वो शुद्ध धार्मिक भाव से, ठीक है, किंतु काव्यत्व में किसी प्रकार की कमी नहीं मिलती, उनके काव्य में किसी प्रकार की कोई कमी नहीं मिलती। डॉक्टर तगारे ने पुष्यदंत की भाषा को मराठी की जननी माना है। डॉक्टर तगारे ने क्या माना है? पुष्यदंत की भाषा को मराठी की जननी माना और शिव सिंह सेंगर ने भाषा की जड़ कहा है। तो ये इंपॉर्टेंट बनते हैं स्टूडेंट सारे पॉइंट्स, ठीक है। आ, एक बार अपन देखें क्या वापस कि सफिशिएंट है, ठीक है, चलिए एक बार देख ही लेते हैं। स्वयं को अभिमान मेरु, काव्य रत्नाकर, कविकुल तिलक की उपाधि दी है। डॉक्टर भयानी ने इन्हें अपभ्रंश का भवभूति और पुष्यदंत ने साहित्य की जो रचना करी है पुष्यदंत ने, वो शुद्ध धार्मिक भाव से करी है, किंतु काव्यत्व में किसी प्रकार की कमी नहीं आए, इसका उन्होंने पूरा ध्यान रखा है। फिर डॉक्टर तगारे हैं जिन्होंने भाषा, इनकी पुष्यदंत की जो भाषा है उनको मराठी की जननी कहा और शिव सिंह सेंगर ने भाषा की जड़ कहा है। तो ये कुछ फैक्ट्स है जो हमें डायरेक्ट अपने नोट डाउन करते हुए चलने हैं, ठीक है। चलिए आगे हम पढ़े धनपाल। धनपाल देखिए, धनपाल को मुंज ने सरस्वती की उपाधि दी। धनपाल को किसने? मुंज ने सरस्वती की उपाधि दी। बीस, दसवीं सदी में भविष्यत कहा की रचना करी इन्होंने। इनकी रचना क्या थी? भविष्यत कहा। और भविष्यत कहा का संपादन डॉक्टर योका, याकोबी ने करा। भविष्यत कथा का संपादन किन्होंने कहा करा? डॉक्टर याकोबी ने करा। और गजपुर के, अब इसके अंदर किसका वर्णन है? जो भविष्यत कहा है भविष्य कथा जो ग्रंथ है इसमें ये किसकी रचना है, ये इंपॉर्टेंट है स्टूडेंट्स, ध्यान रखिएगा। इसमें गजपुर के नगर सेठ धनपति के पुत्र भविष्य दत्त, तभी देखो भविष्य कथा मतलब भविष्य दत्त की लोक कथा वर्णित है। इसमें गजपुर के किनके, गजपुर के नगर सेठ, पेशे वाले सेठ धनपति, धनपति के पुत्र भविष्य कथा की लोक कथा वर्णित है। क्या है? लोक कथा वर्णित है। इंपॉर्टेंट फैक्ट है स्टूडेंट, तो हमें इसमें ध्यान रखना है। धनपाल को मुंज ने सरस्वती की उपाधि दी। कौन सी उपाधि दी? सरस्वती की। इनकी रचना दसवीं शती में भविष्य कथा। भविष्य कथा का संपादन किन्होंने करा? डॉक्टर याकोबी ने, और इसे गजपुर के नगर सेठ धनपति के पुत्र भविष्य दत्त की लोक कथा वर्णित है। इस कथा के माध्यम से इस कथा के माध्यम से कवि ने बहुविवाह के दुष्परिणाम के साथ साध्वी व कुटिल स्त्री का अंतर को प्रकट किया है। ये इंपॉर्टेंट नहीं है, भविष्य कथा एक रोमांटिक महाकाव्य है, ठीक है। धनपाल के में से हमें ये ये ध्यान रखना है। अब देखिए चतुर्मुख, चतुर्मुख इसको ये वाला फैक्ट इंपॉर्टेंट है स्टूडेंट। हरिषेण ने धम्म परीक्षा में अपभ्रंश के तीन कवियों का उल्लेख किया, चतुर्मुख, स्वयंभू और पुष्यदंत। हरिषेण ने, हरिषेण ठीक है, एक रचनाकार ने धम्म परीक्षा, परीक्षा, ठीक है, परीक्षा में इनके जो एक रचना का नाम था धम्म परीक्षा। कुछ टफ शब्द होते हैं जो मेरे मुंह से थोड़ा टफ तरीके मतलब क्लियर नहीं निकल पाते, ठीक है, आप लेकिन इसमें लिखा हुआ सही है तो आप इसको पढ़िएगा जरूर। हरिषेण इसके लिए सॉरी हरिषेण ने धम्म परीक्षा में अपभ्रंश के तीन कवि, धम्म परीक्षा इनकी जो रचना है किनकी, हरिषेण की, अपभ्रंश के तीन कवियों का उल्लेख किया है, चतुर्मुख, स्वयंभू, स्वयंभू और पुष्यदंत का। इन तीनों का उल्लेख किसमें हुआ है? धम्म परीक्षा में, और किसने करा है? हरिषेण ने। और कौन सी भाषा में? अपभ्रंश में। स्वयंभू ने चतुर्मुख को पंड्या बंध का, बंध का प्रवर्तक और सर्वश्रेष्ठ कवि कहा है। ये इंपॉर्टेंट फैक्ट बनता है स्टूडेंट कि स्वयंभू ने चतुर्मुख को क्या कहा है? पदडिया बंद का प्रवर्तक और सर्वश्रेष्ठ कवि महा कहा है, ठीक है। नेक्स्ट देखिए मुनि राम सिंह, मुनि राम सिंह को अपभ्रंश, अपभ्रंश का सर्वश्रेष्ठ रहस्यवादी कवि कहा गया है। इंपॉर्टेंट फैक्ट है स्टूडेंट, मुनि राम सिंह को अपभ्रंश का, मुनि राम सिंह को अपभ्रंश का सर्वश्रेष्ठ रहस्यवादी कवि कहा है। डॉक्टर हीरालाल ने इनका आविर्भाव का समय एक हजार ईस्वी माना। डॉक्टर हीरालाल ने क्या कहा? डॉक्टर हीरालाल ने इनका आविर्भाव का समय एक हजार ईस्वी माना, ठीक है। इनका पांडु दोहा ग्रंथ चर्चित रहा है। मुनि राम सिंह का पाडू दोहा, मतलब मैंने आपको ट्रिक याद कराई थी ना, मुनि ने हमें दोहा याद करने के लिए दिया, पहाड़ा याद करने के लिए दिया, तो इनका पाहुर दोहा चर्चित ग्रंथ है और डॉक्टर हीरालाल ने इनका आविर्भाव एक हजार ईस्वी माना है। मुनि राम सिंह का अपभ्रंश का सर्वश्रेष्ठ रहस्यवादी, ये ध्यान रखिएगा, रहस्यवादी कवि का है। फिर नेक्स्ट देखिए हेमचंद, हेमचंद्र का जन्म एक हजार अट्ठासी एटी एट अपने एक हजार अट्ठासी अपने समय के सबसे प्रसिद्ध जैन आचार्य थे। गुजरात के सोलंकी राजा सिद्धराज जयसिंह और उनके भतीजे कुमारपाल के इनका बड़ा मान था, मतलब इनका सम्मान होता था कहाँ पर? गुजरात के सोलंकी राजा सिद्धराज जयसिंह और इनके भतीजे कुमारपाल के यहाँ पर। तो आप ध्यान रखिएगा, गुजरात के सोलंकी राजा सिद्धराज जयसिंह और कुमारपाल के यहाँ पर इनका काफी सम्मान हुआ। इनको प्राकृत का पाणिनि माना गया है। किनको? हेमचंद को क्या माना गया है? प्राकृत का पाणिनि। इन्होंने अपभ्रंश के भाषिक तथा व्याकरणी रूप का स्पष्ट सुव्यवस्थित और मानक विवेचन किया है। इन्होंने अपभ्रंश के जो भाषा है, उसकी व्याकरण है, उसको स्पष्ट व सुव्यवस्थित रूप से वह मानक रूप दिया है। ठीक है, आगे देखिए, राजा सिद्धराज के समय में रचित सिद्ध हेम शब्दानुशासन प्राकृत व्याकरण इनका प्रसिद्ध व्याकरण ग्रंथ है। राजा जो गुजरात के सोलंकी राजा थे, ठीक है, इनके टाइम पीरियड पर इन्होंने, इनके समय जब ये आश्रय थे वहां पर, उनके टाइम पीरियड पर इन्होंने सिद्ध हेम शब्दानुशासन जो प्राकृत की व्याकरण बताई गई है, इनका प्रसिद्ध व्याकरण ग्रंथ था, जिसमें संस्कृत, प्राकृत और अपभ्रंश तीनों के उदाहरणों के समावेश किया गया है। इसमें इन्होंने क्या करा, संस्कृत, प्राकृत और अपभ्रंश तीनों को उदाहरणों के रूप में समावेश दिया है, मतलब इसके उदाहरण बताए हैं, संस्कृत के, प्राकृत के, अपभ्रंश तीनों का उदाहरण दिया है। अपने व्याकरण के उदाहरणों के लिए हेमचंद ने भट्टी के समान एक द्रव्याश्रव्य काव्य की रचना करी। इनका एक और रचना, इनका एक और काव्य है, रचना है, जिनमें इन्होंने अपने व्याकरण के उदाहरणों के लिए, इनके व्याकरण के जो उदाहरण इनको बताने थे, ठीक है, इन्होंने भट्टी के समान एक दिव्याश्रय काव्य की रचना भी करी, जिसके अंतर्गत कुमारपाल चरित्र नामक एक प्राकृत काव्य भी है। इस काव्य में भी अपभ्रंश के पद्य रखे गए। ठीक है, ये सारे इनकी रचनाएं थी। इनके अन्य ग्रंथ योगशास्त्र, छंदानुशासन, देशी नाम माला कोश और द्रव्याश्रय काव्य है। ठीक है स्टूडेंट्स, कल हम, चलिए आज हम ये कंप्लीट कर ही देते हैं जिनदत्त सूरी अपभ्रंश का, अपभ्रंश ये रचना पूरी कर लेते हैं। जिनदत्त सूरी नेक्स्ट देखिए, जिनदत्त सूरी में हमें जो पढ़ना है, जिनदत्त सूरी ने से पहले अपभ्रंश के चरित काव्यों की परंपरा ही प्रसिद्ध है। ठीक है, कि कल पढ़े, आज कर लेते हैं इस क्लास को कंप्लीट, ज्यादा लंबी तो नहीं हो जाएगी ना ये क्लास, कोई नहीं स्टूडेंट्स, हमें कवर तो करना है ना। ठीक है, जिनदत्त सूरी, जिनदत्त सूरी से पहले अपभ्रंश में रचित काव्यों की परंपरा ही प्रसिद्ध थी। अप जिनदत्त सूरी जब तक नहीं आए थे, उनका टाइम पीरियड नहीं था, उनसे पहले अपभ्रंश के चरित्र, अपभ्रंश के जो चरित्र काव्य थे उनकी परंपरा ही प्रसिद्ध थी। उन्होंने प्रथम ग्रंथ उपदेश रसायन रास 1114 ईस्वी के में रास काव्य परंपरा का प्रवर्तन किया। ठीक है, किसका? उपदेश रसायन का रास का। इसमें 80 पद्यों का नृत्य गीत रास लीला काव्य है। जिनदत्त सूरी का जो उपदेश रसायन रास है वो कैसा काव्य है?
वो रासलीला काव्य है, ठीक है, नृत्य गीत रासलीला काव्य, और इसमें कितने पद है? अस्सी पद है, ठीक है, अस्सी पदों का नृत्य गीत रासलीला काव्य है। जिनदत्त सूरी ने, जिनदत्त सूरी से पहले जो अपभ्रंश के चरित्र काव्य की परंपरा प्रसिद्ध थी, इससे मतलब जिनदत्त सूरी के टाइम पीरियड से पहले अपभ्रंश में चरित्र काव्य लिखे गए, लेकिन इन्होंने एक रचना ऐसी करी उपदेश रसायन रास, जो 1114 ईस्वी का टाइम पीरियड है, इसमें इन्होंने इस प्रवर्ता रास काव्य की परंपरा का परिवर्तन किया और 80 पदों का एक नृत्य गीत रास लीला की रचना करी, ठीक है। ये तीनों फैक्ट्स इंपॉर्टेंट है स्टूडेंट्स। चलिए अब नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं। सोमप्रभ, सोमप्रभ सूरी, ये जैन पंडित थे और इनकी रचना थी कुमारपाल प्रतिबोध। इनका टाइमिंग है ग्यारह सौ चौरासी ईस्वी नामक एक गद्य पद्य मय संस्कृत प्राकृत काव्य लिखा, जिसमें समय समय पर हेमचंद द्वारा कुमारपाल को अनेक प्रकार के उपदेश दिए जाने की कथा लिखी है। यह ग्रंथ अधिकांशतः प्राकृत में ही है, बीच बीच में संस्कृत श्लोक और अपभ्रंश के दोहे हैं। अपभ्रंश में के पदों में कुछ तो प्राचीन हैं और कुछ सोमप्रभ सिद्धिपाल कवि के बनाए हुए हैं, ठीक है, इनका ध्यान रखिएगा, ये है मेन। तो सोमप्रभ सूरी कुमारपाल प्रतिबोध ग्यारह सौ चौरासी, ये एक जैन पंडित थे। फिर आगे देखिए जैनाचार्य मेरुतुंग, आचार्य शुक्ल के संदर्भ में प्रबंध चिंतामणि तेरह सौ चार नामक एक संस्कृत ग्रंथ भोज प्रबंध के ढंग का बनाया, जिसमें बहुत से पुराने राजाओं के आख्यान संग्रहित है, संग्रहित किए गए, ठीक है। इनकी जो रचना थी जो जैनाचार्य मेरुतुंग की प्रबंध चिंतामणि तेरह सौ चार में, इनका यही यही महत्वपूर्ण है स्टूडेंट्स।
जैनाचार्य मेरुतुंग में स्टूडेंट इनकी रचना को ध्यान रखेगा, प्रबंध चिंतामणि। बाकी ऐसा कोई डिटेल इतना नहीं है कि आपको पूरी डिटेल याद रखनी हो, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। विद्याधर, विद्याधर का देखिए विक्रमी तेरहवीं सदी आचार्य शुक्ल के अनुसार, आचार्य शुक्ल के नाम, नाम के एक कवि के कन्नौज, कन्नौज के किसी राठौर सम्राट शायद जयचंद के प्रताप और पराक्रम का वर्णन किसी ग्रंथ में किया। ग्रंथ का पता नहीं, पर कुछ पद्य प्राकृत पिंगलम सूत्र में मिलते हैं। इनके जो कुछ ग्रंथ हैं वो ध्यान रखिएगा, प्राकृत पिंगलम सूत्र है। वैसे ये इतने इंपॉर्टेंट नहीं है, तो आपको ये ध्यान रखना सिर्फ विद्याधर विक्रमी तेरहवीं शताब्दी। अब देखिए आइए प्राकृत पिंगलम में, ठीक है। प्राकृत पिंगलम, ये प्राकृत पिंगलम प्राकृत पिंगल सूत्र में विद्याधर, शारगंधर, जज्जल, बब्बर आदि की रचनाएं मिलती हैं। अभी हमने ऊपर पढ़ा ना, तो हमें ये ध्यान रखना है कि प्राकृत पिंगलम में विद्याधर, शारगंधर और शार, शारंगधर, सॉरी, शारंगधर, जज्जल और बब्बर की आदि कवियों की रचनाएं मिलती हैं, ये ध्यान रखिए। फिर इसके बाद इसमें, इसमें इस संग्रह में चौदहवीं शती के अंत में लक्ष्मीधर ने किया। इसका संग्रह किसने किया? चौदहवीं शती के अंत में लक्ष्मीधर ने किया, ठीक है। फिर यहाँ पर देखिए आदिकाल में लिखा गया वैष्णव साहित्य बहुत ही कम मात्रा में उपलब्ध है, लेकिन प्राकृत पिंगलम में अनेक छंदों में विष्णु के विभिन्न अवतारों से संबंधित पंक्तियां मिलती हैं। इसी प्रकार हेमचंद ने बारहवीं शती में प्राकृत व्याकरण से संबंधित अपभ्रंश दोहों में भी कृष्ण, राधा, दशमुख आदि की चर्चा की, यानी रचा तो गया होगा पर अनुपलब्ध है। जो कुछ रचनाएं आई तो होंगी लेकिन बनाई गई होंगी, लिखी गई होंगी, जो अभी अनुपलब्ध है, मिली नहीं। तो इसमें से जो हमें ध्यान रखने वाला फैक्ट है स्टूडेंट्स, जो देखिए प्राकृत पिंगलम में रचना के अंतर्गत एक तो प्राकृत पिंगल सूत्र था और इसमें विद्याधर, शारंगधर और जज्जल बब्बर आदि की कवियों की रचनाएं मिली। चौदहवीं शती में इसका संग्रह लक्ष्मीधर जी ने किया। तो यही फैक्ट यहाँ पर इंपॉर्टेंट है स्टूडेंट्स, ज्यादा डीप में नहीं। अब शारंगधर के बारे में पढ़े। शारंगधर रणथंभौर के सुप्रसिद्ध वीर महाराजा हम्मीर देव के प्रधान सभा सदस्यों में राघव देव थे। उनके भोपाल, दामोदर और देवदास ये तीन पुत्र हुए। दामोदर के तीन पुत्र थे शारंगधर, लक्ष्मीधर और कृष्ण, जो अभी हमने ऊपर पढ़ा ना, ठीक है। शारंगधर वही इनके ये क्या कहते हैं, दामोदर के तीन पुत्र थे, ठीक है। आचार्य शुक्ल के समय विक्रम की चौदहवीं शती के अंतिम चरण में माना। आचार्य शुक्ल ने इनको कब माना? आ, विक्रम की चौदहवीं शती के अंतिम चरण में माना इनको, ठीक है। शुक्ल जी ने हमीर रासों का रचयिता शारंगधर और राहुल सांकृत्यायन ने जज्जल को माना है। शुक्ल जी ने हमीर रासों को किनका माना है? शारंगधर का, और राहुल सांकृत्यायन ने जज्जल को माना है, ठीक है, हमीर रासों के बारे में।
बाकी हाँ हजारी प्रसाद देखिए, ये हजारी प्रसाद द्विवेदी के अनुसार हमीर शब्द किसी पात्र का नाम ना होकर विशेषण है, जो अमीर को विकृत रूप है। फिर हजारी प्रसाद द्विवेदी जी ने क्या कहा कि हमीर शब्द किसी पात्र का नाम ना होकर विशेषण है, ठीक है, जो हमने हमीर रासो पढ़ा, ठीक है, तो ये क्या है, अमीर का विकृत रूप है, अमीर शब्द का विकृत रूप है, ये किसने कहा, हजारी प्रसाद द्विवेदी जी ने। अब देखिए स्टूडेंट्स, ये देखिए, हम्म, शारंगधर का शारंगधर पद्धति ग्रंथ संस्कृत का पद्यकोश है, जिसमें बीच बीच में देश भाषा के वाक्य भी रखे गए हैं। इसमें अपना परिचय भी दिया है इन्होंने, ठीक है। अब देखिए आगे, शारंगधर पद्धति में बहुत से शाबर मंत्र व भाषा चित्र काव्य दिए गए हैं। ये एक बार रीडिंग कर लीजिएगा स्टूडेंट, इतना इंपॉर्टेंट नहीं है ये चीज। हाँ, अब इधर आइए, शारंगधर का आयुर्वेद ग्रंथ भी प्रसिद्ध है। शारंगधर का हमीर रासो के बाद जो आयुर्वेद का प्रसिद्ध ग्रंथ भी है, रामचंद्र शुक्ल के अनुसार वे एक अच्छे कवि सूत्रकार भी थे। डॉक्टर बच्चन सिंह ने इसने इन्हें अनुमानतः कुंडलिया छंद का प्रथम प्रयोक्ता माना है। डॉक्टर बच्चन सिंह ने इनको क्या माना है, शारंग शारंगधर को कुंडलिया छंद का प्रथम प्रयोक्ता। तो स्टूडेंट्स यहाँ पर आपका अपभ्रंश रचनाएं समाप्त होती हैं। जो कल क्लास आएगी ना स्टूडेंट्स, वो सिद्ध व नाथ साहित्य की आएगी, ठीक है। उसके बाद जैन साहित्य पढ़ेंगे हम, फिर उसके बाद रासो साहित्य, फागो राय, फागो राय से सातों रासो साहित्य को पढ़ेंगे। स्टूडेंट्स अगर आपको क्लास अच्छी लगती है तो वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब करिए और क्लासेस कंटिन्यू देखिए, तभी आपको समझ में आएगा स्टूडेंट्स। आज की क्लास थोड़ी लंबी हो गई, कोई बात नहीं, लेकिन इस टॉपिक को कंप्लीट करना बहुत ज़रूरी था। आप भले दो ब्रेक में इसको देखिए, लेकिन देखिएगा ज़रूर, ठीक है। अगर आपको कोई कमेंट बॉक्स में कमेंट करना है तो आप ज़रूर, आपका कमेंट बॉक्स अवेलेबल है, आप अपने कमेंट रखिए। लिटरेचर से संबंधित कोई भी प्रश्न हो, कुछ भी आपको पूछना है, किस तरीके से और आपको अच्छे वृहद तरीके से समझना है, तो आप मुझे कमेंट ज़रूर करिएगा। धन्यवाद।